शाम का समय था, मौसम तो वैसे खराब था, लेकिन धीरे धीरे बादलों ने आना शुरू कर दिया था। शहर में एक बहुत ही बड़ा बाजार लगा हुआ था और उस बाजार में कई सारे लोग आए हुए थे। कई लोग अपनी जरूरतों का सामान खरीद रहे थे और कई लोग अपनी जरूरतों का सामान खरीद के घर वापस जा रहे थे। ऐसे ही काफी लोगों की आवाजाही जो थी वो लगी हुई थी। उस बाजार में सब कुछ अच्छा था। अगर कुछ अच्छा नहीं था तो वहां पर मौजूद दो लफंगे लड़के, जिनका नाम था संजय और विकास, वो दोनों ही उस इलाके में काफी बदनाम थे, क्योंकि अगर कुछ भी वहां पर होता था, चोरी या फिर कुछ भी, तो हमेशा उन लड़कों का नाम पहले लिया जाता था। वो लड़के वहां पर अपनी लफंगागिरी कर रहे थे। कभी किसी लड़की को छेड़ दिया, कभी किसी का पर्स चुरा लिया या कभी किसी से उलझ गए। उनका काम यही था। ये सब करते करते वो पूरे बाजार में घूम रहे थे। तभी अचानक से संजय ने एक आदमी का पर्स चुरा लिया और उस आदमी को पता भी नहीं चला। जब संजय ने पर्स खोलकर देखा तो उसमें ढेर सारे पैसे थे और विकास ने कहा, क्या बात है संजय, मानना पड़ेगा, एक ही बार में इतना मोटा हाथ मार लिया, मजा आ गया। उसके बाद संजय ने हंसते हुए कहा, हाँ हाँ मुझे पता है, अरे आज का एक्सपीरियंस थोड़ी है, काफी सालों पुराना है, खैर कोई बात नहीं। वो दोनों आपस में बात कर ही रहे थे, तभी अचानक से संजय ने वहां पर एक बहुत ही खूबसूरत लड़की को देखा जो काफी बन ठन कर वहां से गुजर रही थी। उस लड़की को देखकर संजय का जो दिल था वो एकदम मचल सा गया। संजय ने कहा, अरे विकास, वो देखना क्या माल है, गोरी गोरी, एक बार चलना पास चल के देखते हैं। उसके बाद विकास ने कहा, हाँ यार गजब की बला है, चल चल के देखी। वो दोनों उस लड़की के पास चले गए और संजय ने इशारा किया और विकास ने उस लड़की को छेड़ना शुरू कर दिया। उस लड़की ने कोई रिएक्शन नहीं दिया। उसके बाद संजय ने उस लड़की के बैग पर हाथ लगा दिया, लेकिन हैरानी की बात तो ये थी कि उस लड़की ने फिर से कोई रिएक्शन नहीं दिया और उस लड़की ने संजय को देखकर मुस्कुराया। ये बात बहुत ही ज्यादा अजीब थी। संजय को लगा कि आखिर ये कैसी लड़की है जो ऐसे मतलब छेड़ने पर मुस्कुरा रही है। संजय को यही लगा कि शायद वो उस टाइप की लड़की है। और संजय ने कहा, क्या बात है मैडम, लग रहा है आपको भी हम में इंटरेस्ट है। और उस लड़की ने मुस्कुराते हुए संजय को अपने पीछे आने को कहा। विकास ने कहा, भाई क्या बात है, लगता है लग गई, लॉटरी लग गई, चल चल पीछे चलते हैं, कहीं अकेले में ही लेकर जाएगी। उसके बाद संजय और विकास दोनों उस लड़की का पीछा करने लगे। दोनों उस लड़की को अपनी आंखों से देख देख कर गंदा कर रहे थे और उसके बाद वो लड़की उन्हें एक सुनसान जगह पर ले आई और वो दोनों भागते भागते उस लड़की के पास पहुंच गए।
जैसे ही संजय ने उस लड़की की कमर को पकड़ने की कोशिश करी, वैसे ही उस लड़की ने एक जोरदार चाटा संजय को मारा, जिस चाटे की जो आवाज थी वो दूर दूर तक सुनाई दी और संजय को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया। संजय ने अपना चाकू निकाला। वो कुछ कर पाता उससे पहले ही पीछे से दो हट्टे कट्टे पुलिस वाले आए और उन्होंने दोनों को धर दबोचा। और उसके बाद उस लड़की ने कहा, तुम्हें पकड़ने के लिए काफी मेहनत करनी पड़ी, काफी जवानी आ गई है ना लड़कियों को छेड़ने की, जो तुमने मेरे साथ किया ना यहाँ बाजार में, तुम्हारे हाथ पैर तोड़वा के तुम्हें जिंदगी भर भीख नहीं मंगवाया ना, तो मेरा नाम बदल देना। ये सब सुनकर संजय तो था वो बहुत ही ज्यादा घबरा गया, क्योंकि वो दोनों काफी बुरी तरह से पकड़े गए थे। संजय ने उस लड़की को धमकी दी जो एक फीमेल ऑफिसर थी। संजय ने उस लड़की से कहा, तुझे तो इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, मैं तुझे एक वार्निंग देता हूं, हम दोनों को जाने दे, वरना तुझे पता है इस एरिया के जो सबसे पावरफुल पॉलिटिशियन है ना, उनका हाथ हमारे सर पर है, समझी? अगर उन्हें एक बार पता चल गया ना तो वो तेरा क्या हाल करेंगे ना तू भी नहीं जानती, किसी रेगिस्तान में सीधा तेरा ट्रांसफर करेंगे। उसके बाद उस फीमेल ऑफिसर ने एक जोरदार चाटा फिर से संजय को मारा और उस फीमेल ऑफिसर ने कहा, ये दो कोड़ी के पॉलिटिशियंस की जो धौस है ना, वो किसी और के सामने जमाना, मेरे सामने नहीं, समझा? तेरे उस पॉलिटिशियन की और तेरी कोई औकात नहीं है। ये कहकर उस पुलिस ऑफिसर ने कई सारे चाटे संजय को मारे और संजय का जो गाल था वो पूरा लाल हो गया और वो जो दूसरा विकास था उसे भी उस पुलिस वाले ने बहुत मारा। मार मार के उन दोनों का काफी बुरा हाल कर दिया। संजय को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए, लेकिन ऐसे लोगों के बीच मार खाते हुए घमंड था वो चूर चूर हो गया और उसने सोचा, अरे यार ये कमीनी तो मुझे सबके सामने मार रही है, अगर मैं अरेस्ट भी हो गया और जब मैं बाहर आऊंगा तब ये लोग मुझसे डरेंगे ही नहीं, तो मैं मैं क्या झक मारूंगा यहां पर? मुझे कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे इन सभी के बीच मेरा खौफ बना रहे। एक काम करता हूं, इन दोनों पुलिस वालों को तो मैं बताता हूं, उसके बाद जो होगा साहब जी तो देख ही लेंगे। ये सोचकर संजय जो था, ये सोचकर संजय ने अपनी पूरी ताकत लगाई और उस पुलिस वाले को धक्का दिया। उसके बाद उसने एक जो चाकू था जो उसने अपनी पैंट में छुपा कर रखा था उसे निकाला और उस चाकू से ताबड़तोड़ वार उसने उस पुलिस वाले पर किए। और जैसे ही उस बदमाश का चाकू उस पुलिस वाले को लगा तो उसके शरीर से खूनम खून बहने लगा, पूरे रोड पर खून ही खून बिखर गया। उस दूसरे पुलिस वाले ने तुरंत कार्रवाई करी और उस फीमेल ऑफिसर ने भी कार्रवाई करने की कोशिश करी, लेकिन उससे पहले संजय ने भी उस दूसरे पुलिस वाले को चाकुओं से गोंद दिया और वो दोनों पुलिस वाले वहीं जमीन पर गिर गए।
वो जो फीमेल ऑफिसर थी वैसे तो बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग थी, लेकिन दो बदमाशों का सामना अकेले करना वो भी नहीं था, बहुत ही ज्यादा मुश्किल था। संजय ने वो जो खून से सना हुआ चाकू था वो उन लोगों को दिखाया जो वहां खरीदारी कर रहे थे और तमाशा देख रहे थे, और वो जो लोग थे वो बहुत ही ज्यादा घबरा गए और इधर उधर भागने लगे। पूरा वहां पर भगदड़ मच गया। उसी भगदड़ का फायदा उठाकर संजय और विकास दोनों वहां से गायब हो गए। फिर उसके बाद जितने भी आम लोग थे उन्होंने पुलिस वालों की ऐसी हालत देखी तो वो बहुत ज्यादा डर गए और उन्होंने एम्बुलेंस को कॉल किया और उन पुलिस वालों को सीधा हॉस्पिटल पहुंचाया गया। ये जो वारदात थी ये बहुत ही बड़ी थी, इसलिए वहां पर सभी मीडिया कर्मी आ गए और ये जो न्यूज़ थी वो पूरे टीवी पर चलने लगी। वहीं दूसरी तरफ संजय और विकास वो दोनों एक सुनसान जगह पर अपने कपड़े बदल रहे थे और साथ ही साथ होलिया भी, ताकि उन्हें कोई पहचान ना पाए, क्योंकि उन्हें पता था कि अब पुलिस हाई अलर्ट पर आ जाएगी और चप्पे चप्पे पर उन्हें ढूंढेगी, इसलिए उन्होंने अपना पूरा होलिया बदल लिया। संजय ने इतनी बड़ी वारदात को अंजाम तो दे दिया था, लेकिन अब उसे डर लग रहा था क्योंकि अगर वो इस बार पकड़ा जाता तो सीधा उन दोनों का एनकाउंटर होता, और ये बात संजय को अच्छे से पता थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या किया जाए। विकास ने कहा, भाई भाई जो हमने किया वो सही किया क्या? मतलब अगर अगर उन्होंने हमारा एनकाउंटर कर दिया तो? जिसके जवाब में संजय ने कहा, तेरा दिमाग खराब है क्या? हमारा एनकाउंटर? बच्चा है क्या? डर मत, मैं बात करता हूं साहब से, साहब हमें कुछ नहीं होने देंगे, समझा? ये कहकर संजय ने एक पीसीओ ढूंढा और उसी पीसीओ में वो गया। संजय ने एक नंबर मिलाया और नंबर जो था वो नंबर सीधा वहां के सबसे पावरफुल पॉलिटिशियन के मैनेजर के पास गया और मैनेजर ने अपना फोन उठाया। तो संजय ने कहा, हेलो साहब जी, साहब जी मैं बोल रहा हूं संजय, संजय पहचाना? जिसके जवाब में उस मैनेजर ने कहा, संजय कौन? और उसके बाद संजय ने कहा, अरे वही साहब जी जो आपका छोटा मोटा काम करता रहता है टाइम टू टाइम, वही। उसके बाद उस मैनेजर ने कहा, अच्छा अच्छा हाँ हाँ बोल क्या बात है। उसके बाद वो जो संजय था उसने कहा, साहब जी वो जो बड़े साहब हैं उनको फ़ोन दो ना, उनसे बात करनी है, एक बहुत बड़ा मैटर हो गया है और मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। जिसके जवाब में वो जो मैनेजर था उसने कहा, नहीं नहीं सर अभी काफ़ी बिजी है, वो बात नहीं कर सकते। उसके बाद संजय ने कहा, आप समझने की कोशिश करिए साहब जी, बहुत बड़ी मुसीबत है, अगर आप हमारा साथ नहीं देंगे तब बहुत बड़ी मुसीबत आ जाएगी, हमारा साथ दीजिए। और उसके बाद संजय ने काफ़ी मिन्नतें करी। उसके बाद उस मैनेजर ने वो जो पॉलिटिशियन था उससे पूछा, सर वो संजय का फ़ोन आया।
उसके बाद उस पॉलिटिशियन ने पूछा, संजय? कौन संजय? जिसके जवाब में उस मैनेजर ने कहा, अरे वही जो छोटे मोटे काम करता रहता है ना, जिसे आप लोगों को धमकाने के लिए भेजते हैं और छोटा मोटा जो काम होता है वो करता है ना, लफंडर दो, विकास और संजय, उसी संजय का फोन है। उसके बाद उस पॉलिटिशियन ने कहा, अच्छा वो क्या काम है उसको, फिर से पकड़ा गया है जेब कतराई के बीच में, छुड़वा दे यार छुड़वा दे, अब नहीं बच्चे हैं। उसके बाद उस मैनेजर ने पूछा, बता भाई कौन से पुलिस स्टेशन में बंद है, वहां पर फोन घुमाओ। जिसके जवाब में संजय ने कहा, नहीं साहब, मैं कहीं बंद नहीं हूं, बल्कि मैं फरार हूं। मैंने गुस्से में एक बहुत बड़ी वारदात को अंजाम दे दिया है और अब मुझे पूरे शहर में पुलिस ढूंढ रही है। और ये बात सुनकर वो जो मैनेजर था वो सोच में पड़ गया कि आखिर इतना बड़ा कांड इसने कौन सा कर दिया। मैनेजर ने पूछा, क्या कांड कर दिया भाई जो सारे पुलिस वाले तुझे ही ढूंढ रहे हैं? जिसके जवाब में संजय ने कहा, अरे साहब अब मैं क्या मैं बताऊं, आप न्यूज़ देख लीजिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा। उस मैनेजर ने तुरंत टीवी चालू किया और सारी टीवी पर एक ही न्यूज़ आ रही थी। उसी वारदात को हर मीडिया चैनल कवर कर रहा था। और तभी वो जो फीमेल पुलिस ऑफिसर थी उसका इंटरव्यू आया और उस इंटरव्यू में उस पुलिस ऑफिसर से कई सवाल पूछे गए। उस फीमेल पुलिस ऑफिसर ने कहा, मैंने और जो बाकी के दो पुलिस वाले थे उन्होंने एक प्लान बनाया था कि हम उन दोनों बदमाशों को पकड़ लेंगे, क्योंकि उन दोनों का जो खौफ था वो पूरे इलाके में फैल रहा था और आज से नहीं काफ़ी सालों से। लेकिन उसने कहा कि यहाँ के सबसे बड़े और पावरफुल पॉलिटिशियन का जो हाथ है वो उसके सर पर है। जैसे ही उस पॉलिटिशियन का नाम इस वारदात से जुड़ा तो वो पॉलिटिशियन भी थोड़ी देर के लिए घबरा गया, क्योंकि चुनाव आने वाले थे और उसे किसी भी हालत में अपनी इमेज को प्रोटेक्ट करना था। और अगर उस पॉलिटिशियन की जो इमेज थी वो इस केस से जुड़ती तो बहुत ही ज़्यादा खराब होती। वो तुरंत अपनी कुर्सी से उठा और उसने कहा, अरे इस गधे के बच्चे ने क्या कर दिया, इतनी बड़ी वारदात को अंजाम देने का मतलब क्या है? इलेक्शन आने वाले हैं और मीडिया वालों को पता चला ना कि मैं इसे सपोर्ट करता हूं तो गया ये इलेक्शन हाथ से। एक काम कर, मेरी बात करवा। उसके बाद उस मैनेजर ने उस पॉलिटिशियन से संजय की बात करवाई। उस संजय ने कहा, सब सब हमें बचा लीजिए, सब सब हमने जो आपने बोला, जैसे बोला, जिसको धमकाने के लिए बोला, जिसको मारने के लिए बोला, हमने सब किया, लेकिन साहब अब हमें आपकी जरूरत है। अगर आप हमें नहीं बचाएंगे तो तो हमारा एनकाउंटर पक्का है साहब, सब कुछ करिए। और उसके बाद उस पॉलिटिशियन ने कहा, संजय थोड़ा आराम करो, चिल करो, थोड़ा सा, थोड़ा ठंडे दिमाग से काम लो, कुछ भी नहीं होगा, दो चार दिन की बात है, सब कुछ ठंडा हो जाएगा, समझे तुम? तुम एक काम करो, तुम इस शहर को छोड़कर जो शहर के बाहर जंगल है वहां चले जाओ, ठीक है? वहां पर कुछ दिन रहो और अपना खाने पीने का जो इंतजाम है उसे करो। तुम्हारे पास पैसे होंगे, मैंने तुम्हें पैसे दिए थे, हम्म? तुम्हारे पास पैसों की कमी नहीं होगी, समझो इस बात को, वो पैसे इस्तेमाल करो, थोड़ा बच के रहो और उस जंगल में ही रहना, यहाँ शहर की तरफ मत आना, क्योंकि शहर में छप्पे छप्पे पर तुम्हें ही ढूंढेंगे, समझे? और जब मामला शांत हो जाएगा, केस थोड़ा ठंडा और ढीला पड़ जाएगा, तब तुम आ जाना शहर में। उसके बाद मैं हूं ही ना तुम्हें बचाने के लिए, तुम घबराओ मत। उसके बाद संजय ने जब ये बात सुनी तब उसने कहा, ठीक है साहब, अगर आप बोलते हैं तो आप आप हमारे लिए भगवान हैं साहब, आप आप बहुत अच्छे हैं। हम मैं तुरंत जंगल की तरफ निकलता हूं और और आपको बीस दिन बाद फोन करता हूं, ठीक है साहब? उसके बाद वो जो पॉलिटिशियन था उसने कहा, नहीं नहीं, ये पंद्रह बीस दिन में मामला ठंडा होने वाला नहीं है, तुमने बहुत बड़ी वारदात को अंजाम दे दिया है, पता नहीं वो पुलिस वाले बचेंगे या नहीं बचेंगे, तभी रेड अलर्ट पर पुलिस हो जाएगी तो बहुत खतरनाक हो जाएगा। तुम तकरीबन इतना मान लो कि चार पांच महीने तक तुम्हें गायब ही रहना है, इसलिए उस जंगल में चले जाओ। बाकी जो भी तुम्हें ज़रूरत पड़ेगी मुझे कॉल करते रहना, मैं कहीं ना कहीं से अरेंजमेंट करके तुम्हें भिजवा दूंगा, ठीक है? उसके बाद में वो जो संजय था उसे थोड़ी सी तसल्ली हुई और उसने फोन रखा। विकास ने पूछा, क्या हुआ भाई, क्या बात हुई? और उसके बाद संजय ने सारी बातें बताई। वो दोनों थोड़ा रिलैक्स हुए और शहर से बाहर एक जंगल में चले गए। वहीं दूसरी तरफ वो जो पॉलिटिशियन था वो अपनी कुर्सी पर बैठा हुआ था और उसके मैनेजर ने कहा, सर आपने ऐसा क्यों किया? आप क्यों अपने नाम को उस केस के साथ जोड़ना चाहते हैं? आपको पता है ना इससे आपको कितना बड़ा नुकसान हो सकता है? जिसके जवाब में उस पॉलिटिशियन ने पूछा, नुकसान? कैसा नुकसान? और उस मैनेजर ने कहा, नहीं मतलब आप उसे बचा रहे हैं ना, अगर मीडिया को पता चलेगा कि आप उस अपराधी को बचा रहे हैं तब तो आपकी इमेज बहुत खराब होगी। जिसके जवाब में उस पॉलिटिशियन ने हंसते हुए कहा, बेटा तुम्हें क्या लगता है राजनीति में मेरे बाल ऐसे ही सफेद हो गए? हम किसी के सगे नहीं हुए, राजनीति चीज ही ऐसी है, समझे? तुम्हें क्या लगता है मैं उस दो कौड़ी के गुंडे से वफादारी निभाऊंगा? बिल्कुल भी नहीं। अभी कुछ ही टाइम में मीडिया वाले आते ही होंगे मेरा इंटरव्यू लेने के लिए, सवाल जवाब करने के लिए। मैंने उन्हें शहर के बाहर जंगल में भेज दिया और मैं खुद ही मीडिया में बयान दे दूंगा कि वो दोनों छुपे हुए हैं जंगल में, और ये कह दूंगा कि मेरे कार्यकर्ताओं ने उन्हें ढूंढा है, क्योंकि पुलिस से तो वो <laughs> ढूंढने से रहे। जब मैं उन्हें पकड़वा दूंगा तो कह दूंगा अगर मैं इनका साथ देता तो मैं इन्हें पकड़वाता क्यों, मेरा तो नाम है वो साफ हो जाता, बल्कि मैं और अच्छा बन जाता, आने वाले इलेक्शन में हमारा फायदा हो जाता। क्या करना है, वो दो गुंडे दो कौड़ी के वैसे भी गंदी नाली के कीड़े थे, आज नहीं तो कल उन्हें मरना ही था, तो चलो आज ही मरवा दे।
ये बात सुनकर वो जो मैनेजर था वो हंसने लगा और वो पॉलिटिशियन भी हंसने लगा। वहीं दूसरी तरफ वो जो संजय और विकास थे वो दोनों शहर के बाहर सबसे बड़े जंगल में चले गए और वहां पर इधर उधर भटकने लगे। सुन मेरी बात, जब भी भूख लगेगी तो तेरे में से मेरे में से कोई एक जंगल के बाहर जाएगा और ढाबे से खाना लेकर आ जाएगा। ये जंगल बहुत ही ज़्यादा घना है और यहाँ पर लोग कदम रखने से पहले भी कई बार सोचते हैं, इसलिए हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हमें कोई ढूंढने नहीं आएगा, समझा तू? उसके बाद विकास ने हाँ में सर हिलाया। वहीं दूसरी तरफ वो जो नेता था वो अपना घर में आराम कर रहा था। तभी उसके मैनेजर ने कहा, नेताजी मीडिया वाले बाहर आ गए हैं, वो रुक ही नहीं रहे हैं, सवाल जवाब सवाल जवाब यही करे जा रहे हैं। उसके बाद उस नेता ने कहा, तो क्या दिक्कत है, अभी जाकर सारे सवालों के जवाब दे देता हूं, सच सच। <laughs> वो मैनेजर जो था वो भी हंसने लगा और वो नेता घर से बाहर निकला। सभी मीडिया वाले अपने सवालों की जो बौछार थी उसे करना शुरू कर दिया। उसके बाद उस नेता ने कहा, सबसे पहले तो आप शांत हो जाइए, ऐसे चिल्लाने से कुछ भी नहीं होगा। आज जो भी शहर में हुआ है वो बहुत ही दर्दनाक है और जितने पुलिस वाले इस हादसे में घायल हुए हैं मैं उनके साथ खड़ा हूं, उनके इलाज का सारा खर्चा मैं दूंगा और रही बात उन गुंडों की, उन्हें मैं खुद पकड़वाऊंगा। मेरे जितने भी कार्यकर्ता है उनमें से कोई ना कोई उन दोनों को ढूंढ ही लेगा और मेरा नाम उनसे बार बार ना जोड़ा जाए, क्योंकि मैं राजनीति में लोगों की सेवा करने के लिए आया हूं, ना कि गुंडों का साथ देने, इसलिए मेरा नाम बार बार ना जोड़ा जाए। और मुझे तो लगता है उन गुंडों के सर पर जो हाथ है वो अपोजिशन पार्टी के किसी नेता का है और उसने सोचा कि चलो अगर ये कांड हो ही गया तो मेरे जैसे साफ छवि वाले नेता की जो छवि है उसे खराब कर दिया जाए ताकि आने वाले चुनाव में उन्हें फायदा हो सके। बाकी आप लोग बहुत समझदार हैं, अगर मैं उनका साथ देता तो उन्हें पकड़वाता नहीं। ये कहकर वो जो नेता था वो अपने घर में वापस चला गया और सभी जो मीडिया वाले थे वो इस बयान को पूरे टीवी पर चलाने लगे और पूरे शहर में यही बात फैल गई कि वो नेता तो बहुत अच्छे हैं। और कुछ ही देर बाद उस नेता ने स्टेटमेंट दे दी कि उसके लोगों ने उन दोनों गुंडों को ढूंढ लिया है और वो गुंडे शहर के बाहर वाले जंगल में हैं। ये बात सुनते ही शहर की जो पुलिस थी वो हरकत में आ गई और वहीं इस खतरे से अनजान वो जो संजय और विकास थे वो जंगल में इधर से उधर घूम रहे थे। घूमते घूमते रात हो गई और वो दोनों बहुत ही ज़्यादा थक गए। एक साफ सुथरी जगह देखकर वो एक पेड़ के नीचे लेट गए। खाना उन्होंने खा लिया था।
और लेटने के बाद वो दोनों आपस में बात कर रहे थे। यार संजय, कुछ होगा तो नहीं ना? मुझे बहुत डर लग रहा है। ये गुंडागर्दी वाला रास्ता अपना के कहीं हमने कुछ गलत तो नहीं कर दिया ना? मुझे आज डर लग रहा है, पता नहीं क्यों एक अजीब सा डर जो है वो मुझे लगे जा रहा है, जैसे कुछ होने वाला है, जैसे वो हमें पकड़ लेंगे और कुछ कर देंगे। मुझे बहुत डर लग रहा है। उसके बाद संजय ने कहा, तेरा दिमाग खराब है, तू डर रहा है, तू तू कैसे डर सकता है? तुझे पता नहीं है इलाके में हमारा कितना नाम चलता है। हाँ, हर दुकान वाला हमसे डरता है, हमें हफ्ता देता है, और तू ऐसे डर रहा है। अगर तुझे गुंडागर्दी नहीं करनी थी तो इस लाइन में आया क्यों? हाँ, अब जब आ गया तो इसमें डरने का नहीं है, समझा? इसलिए शांति से सो जा। वैसे भी साहब का हाथ हमारे सर पर है और हमें कुछ नहीं होने वाला। जब मामला शांत हो जाएगा तब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, समझा तू? उसके बाद विकास ने हाँ में सर हिलाया और वो दोनों सो गए। दोनों को ही काफी गहरी नींद आई थी, क्योंकि वो जंगल में इधर से उधर भटक भटक के काफी थक गए थे। संजय एकदम गहरी नींद में सो रहा था, तभी उसे कदमों की आवाजें सुनाई दी, जैसे ढेर सारे कदम वहां पर चलते हुए आ रहे हो। जैसे ही उसने आंखें खोलकर इधर उधर देखा तब उसे कोई नजर नहीं आया और तभी अचानक से गोली चली और गोली चलते ही एकदम मानो गोलियों की बौछार हो गई और एक गोली जो थी वो सीधा विकास के सर के आर पार निकल गई और विकास के खून से वो जो जमीन थी वो लाल हो गई। संजय ने जब विकास को ऐसे मरी हुई हालत में देखा तब उसका जो खौफ था वो कई गुना ज्यादा बढ़ गया। गोलियां चली जा रही थी और अपनी जान बचाने के लिए संजय जो था वो वहां से भागने लगा, लेकिन एक गोली जो थी वो उसके पैर में लगी और पैर से काफी खून बहने लगा। लेकिन उसके पास रुकने का वक्त नहीं था। जैसे तैसे अपने दर्द को सहता हुआ उसने अपनी एक टांग को पकड़ा और वो वहां से भागने लगा। लेकिन बदकिस्मती से भागते भागते रास्ता जो था वो खत्म हो गया और सामने एक नदी जो थी वो नजर आई। अब संजय के पास दो रास्ते थे, या तो वो अपने आप को पुलिस के हवाले कर देता और पुलिस वाले या तो उसे अरेस्ट करते या तो सीधा एनकाउंटर कर देते, और वहीं दूसरी तरफ उसके पास रास्ता था कि वो पानी में कूद जाता और उसमें भी उसके बचने के काफ़ी कम चांस थे, क्योंकि उसके पैर में गोली लगी थी और उसे तैरने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता। लेकिन उसने ज़्यादा कुछ सोचा नहीं, जो उसे ठीक लगा उसने वही किया। उसने सीधा पानी में छलांग लगा दी। जब तक पुलिस वाले वहां पर पहुंचे तो संजय जो था वो पानी में कूद चुका था। पुलिस वालों ने ऊपर से फायरिंग शुरू करी, लेकिन एक भी गोली संजय को नहीं लगी। उन पुलिस वालों ने कहा, टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे पक्का यकीन है उसके पैर में गोली लगी है और वो तैर नहीं पाएगा, वो डूब के मर जाएगा। तुम एक काम करो, गोताखोरी की टीम को बुलाओ और वो जो है लाश को निकाल लेगी। थोड़ी देर बाद वहां पर गोताखोर जो होते हैं, जो डाइविंग करके नदी, तालाब और समुद्र में से सामान को निकालते हैं, वही आए और उन्होंने जब अच्छी तरह से पानी के नीचे देखा और जांच पड़ताल करी तो उन्हें कुछ भी नहीं मिला। वो सभी बाहर आए। उन्होंने कहा, या तो कोई लाश नहीं है। जैसे ये बात पुलिस वालों ने सुनी तब वो सब हैरान हो गए और जिसका साफ साफ मतलब था कि वो जो संजय था वो कहीं बच के निकल गया था। जब संजय की आंख खुली तब उसने देखा कि वो नदी के किनारे बेजान लाश की तरह पड़ा हुआ है। उसके बाद उसने थोड़ा ताकत इकट्ठा करी और अपने दर्द को सहता हुआ वो खड़ा हुआ। जैसे ही वो खड़ा हुआ तो उसके जो पैर थे वो लड़खड़ा गए और वो वापस जमीन पर गिर गया। उसके आंखों के सामने जो कुछ भी उसके साथ हुआ वो सब एक फिल्म की तरह चलने लगा। कैसे उसने बौखलाकर उस पुलिस वाले को चाकू मारा और विकास के साथ वहां से भागा और विकास की जो मौत थी वो भी काफी दर्दनाक हुई थी। उस बेचारे को पता तक नहीं चला और उसकी मौत हो गई। अपने दोस्त विकास का जो खून था वो संजय को अपने आसपास नजर आ रहा था। संजय को यही लग रहा था कि काश उसने बौखलाकर उन पुलिस वालों को चाकू नहीं मारा होता तो ये सब नहीं होता। लेकिन अब क्या कर सकते थे, उसके पास पछताने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। जैसे तैसे वो घिसड़ता हुआ जंगल में पहुंचा। वो चलने लायक बचा नहीं था। रात से सुबह हो गई और पूरा दिन संजय जो था वो भूखा प्यासा वहीं पर घिसड़ता रहा। वो घिसड़ घिसड़ के कहीं ना कहीं इधर उधर जा रहा था और दर्द से कर्रा रहा था। लेकिन वो कर भी क्या सकता था। वो बहुत बेबस और मजबूर हो गया था। उसे अपने कर्मों की सजा मिल रही थी। उसने जितनी लड़कियों को परेशान किया, जितने बुरे काम किए, उन सब की सजा ऊपर वाला उसे दे रहा था। उसे यही लग रहा था कि उसकी भी मौत वहीं तड़प तड़प कर हो जाएगी। तभी पूरा दिन गुजरने के बाद शाम के वक्त उसने वहां पर पायलों की आवाज सुनी, जैसे कोई लड़की पायल पहनकर आ रही हो। उन आवाजों को सुनकर उसे लगा कि शायद उसे मदद मिल जाएगी, लेकिन उसे साथ ही साथ डर भी था कि अगर उस लड़की को पता चल गया कि वो एक अपराधी है तब वो पक्का इसे पुलिस में दे देगी। यही बात उसे परेशान कर रही थी और मदद लेने से रोक रही थी। तभी एक बहुत ही खूबसूरत गोरी सी लड़की वहां से निकली और संजय जो था उसके पास दो रास्ते थे, या तो वो मदद मांग ले या तो वहां छुप जाए ताकि वो लड़की उसे देख ना पाए।
थोड़ा सोचने के बाद उसने फैसला किया कि वहां पर तड़प तड़प के मरने से अच्छा है मदद मांग ही लेता हूं। और वो लड़की जब वहां से गुजर रही थी तभी संजय ने कहा, सुनो मेरी बात, सुनो, क्या तुम मेरी मदद करोगी? मेरे पैर में चोट लगी हुई है और मुझसे चला नहीं जा रहा। सुबह से भूखा प्यासा यहीं पड़ा हुआ हूं, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। और जैसे ही बात ये लड़की ने सुनी तब उसने संजय की तरफ देखा तो वो बहुत ही ज्यादा डर गई, क्योंकि संजय की हालत बद से बदतर हो चुकी थी। खून बहने की वजह से, भूखे रहने की वजह से और उसके दिमाग में जो स्ट्रेस चल रहा था उसकी वजह से उसका शरीर जो था वो एकदम गिर गया था, एकदम पतला सा। उस लड़की को संजय पर दया आ गई और उसने संजय को जैसे तैसे उठाया। जब वो लड़की संजय को उठा रही थी तब पहली बार संजय के अंदर किसी लड़की के लिए बुरा ख्याल नहीं आया। वो उसे देखने लगा। वो लड़की बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी और वो संजय की मदद कर रही थी, इसका मतलब वो दिल से भी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी। और संजय को ये भी समझ आ गया था कि वो संजय के बारे में कुछ नहीं जानती और यही सबसे बड़ी राहत की बात थी। उसने सोचा कि चलो आज नहीं तो कल उसे पता ही चल जाएगा, लेकिन जब तक नहीं पता चल रहा तब तक तो मदद ले लेनी चाहिए, बाद में संजय उसे सब कुछ समझा देगा। वो लड़की उसे जैसे तैसे बहुत मुश्किलों से अपने घर पर लेकर गई। तो उसका घर कुछ खास नहीं था, छोटा मोटा झोपड़ी टाइप का घर था और उसमें कोई भी सुविधा नहीं थी। ये देखकर उस संजय ने कहा, क्या तुम इस घर में रहती हो? और उस लड़की ने कहा, हाँ मैं इसी घर में रहती हूँ, आप चिंता ना करें, मैं आपकी पूरी मदद करूंगी आपको ठीक करने में, लेकिन आप मुझे एक बात बताइए, आपका ये हाल हुआ कैसे? उसके बाद संजय ने झूठी कहानी बना दी। उसने कहा कि वो जंगल में घूमने के लिए आया था, लेकिन कुछ बदमाश गुंडों ने उसे नदी में धकेल दिया और नदी में एक बड़ा सा पत्थर जो था वो संजय के पैर से टकरा गया और उसका पैर जो था वो टूट गया। उस लड़की ने संजय को अपने घर में लेटाया। उसके बाद उसने संजय का जख्म देखा तो जख्म बहुत ही ज्यादा गहरा था और पक भी गया था। उस लड़की ने संजय को देखते हुए कहा, ये जख्म तो बहुत ही ज्यादा पक गया है और इसमें तो पस बन गई है, लेकिन ये तो गोली लगने का निशान है, पैर में यहां पर छेद हुआ है। उसके बाद संजय ने कहा, हाँ उन बदमाशों के पास गोली भी थी, क्योंकि मैं अपने आप को बचा रहा था ना, तो उन्होंने पीछे से गोली मार दी। जब ये बात उस लड़की ने सुनी तब उसका दिल पसीज गया और उसने कहा, ठीक है मैं समझ गई, कोई बात नहीं, आप ठीक हो जाएंगे, आप चिंता ना करें।
उस लड़की ने फूलों से कुछ लेप बनाया और उस लेप को संजय के घाव पर रखा तो संजय को थोड़ा सा राहत मिला। उसे अपने पैर में ठंडा ठंडा महसूस होने लगा और वो उस लड़की की तरफ देख रहा था। उसे धीरे धीरे वो लड़की बहुत ही ज्यादा पसंद आने लगी थी और पहली बार संजय को कोई लड़की किसी बुरी नजर से नहीं बल्कि अच्छी नजर से पसंद आई थी। उस लड़की ने संजय के पूरे पैर पे लेप लगा दिया। उसके बाद संजय को काफी आराम मिला। धीरे धीरे रात और हो गई और उस लड़की ने पूछा, क्या आप नॉनवेज खाते हैं? और संजय ने कहा, हाँ मैं नॉनवेज खाता हूं। ये पूछने के बाद वो लड़की वहां से चली गई और थोड़ी देर बाद कुछ खाने के लिए लेकर आई। वो खाना जो था वो काफी अलग था। संजय ने पूछा, ये क्या था? आज तक तो मैंने कभी नहीं देखा। उसके बाद उस लड़की ने कहा, ये चिकन है, इसे हमारे गांव में अलग तरीके से बनाते हैं, शहर के लोगों को इस बारे में कुछ नहीं पता। उसके बाद संजय ने कहा, चलो एक बार ट्राई करता हूँ, आज खुशकिस्मती से ट्राई करने को मिल ही गया। जब संजय ने उस चिकन को खाया तब उसे काफी अच्छा लगा, उसे खाकर मजा आ गया। उसके बाद उसने उस लड़की की खूब तारीफ करी। संजय ने कहा, क्या बात है, मजा आ गया, ऐसा चिकन तो मैंने आज तक नहीं खाया, तुमने खाना खाया? और उस लड़की ने कहा, हाँ मैं भी खा लूंगी, अभी मुझे अभी भूख नहीं है, आप आराम करिए, कुछ ही दिनों में आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। संजय का जो जख्म था वो ठीक तो हो रहा था, लेकिन वो अभी चलने फिरने लायक नहीं था। वो बस एक जगह पर लेटा रहता था और वो लड़की उसकी सेवा करती थी। वो लड़की संजय के लिए रोज चिकन बनाती थी और धीरे धीरे दवाइयों का इस्तेमाल करके और अच्छा खाना खाकर संजय जो था वो कुछ ही दिनों में चलने फिरने लायक हो गया और वो धीरे धीरे आसपास ऐसे चार पांच दस पंद्रह कदम चलने लगा। दिन के वक्त वो लड़की काम करने के लिए चली जाती थी और रात के वक्त ही आती थी और पूरा दिन संजय उसी लड़की की याद में बिता देता था। एक रात खाना खाने के बाद संजय जो था उसका पेट काफी भर गया था, इसलिए उसने सोचा कि चलो अब थोड़ा इधर उधर घूम लिया जाए और वो धीरे धीरे चलता हुआ घूमने लगा। तभी उसने देखा कि वो जो लड़की थी वो एक पेड़ के नीचे कुछ कर रही थी और उसे ये सब करता हुआ देखकर संजय ने आवाज लगाई और ध्यान से देखा तो वो लड़की जमीन पर हाथ मार रही थी। उस लड़की ने पूछा, क्या हुआ? जिसके जवाब में संजय ने कहा, तुम वहां क्या कर रही हो मिट्टी में? बच्ची हो क्या जो मिट्टी के साथ खेल रही हो? और उस लड़की ने कहा, नहीं नहीं कुछ नहीं। ये कहकर वो काम करने लगी और संजय जो था वो उस लड़की को देखकर मुस्कुराने लगा।
संजय ने ऐसे ही मजाक मजाक में पूछा, अच्छा मेरी एक बात सुनो, तुम्हें शादी वादी नहीं करनी क्या? मेरे कहने का मतलब है तुम्हारी उम्र जो है वो शादी की हो गई है और तुम दिखने में भी इतनी खूबसूरत हो, तो शादी क्यों नहीं कर रही हो? उस लड़की ने हंसते हुए कहा, शादी करके मुझे अपनी ज़िंदगी खराब नहीं करनी, मैं जैसे जी रही हूँ वैसे अच्छा है, अपना कमा रही हूँ अपना खा रही हूँ, और वैसे भी मुझसे कौन शादी करेगा, ना ही मेरे माता है ना ही पिता है, और मुझे शहर की लड़कियों जैसे बन के रहना भी नहीं आता, बस ऐसे ही है ज़िंदगी, तो मुझे शादी नहीं करनी। जब ये बात संजय ने सुनी तब संजय ने मनी मन कहा, तुम कहो तो दिल निकाल के दे दूं, तुम्हारे लिए तो शादी करने के लिए मैं हमेशा तैयार हूं। उस लड़की ने कहा, चलिए अब आप सो जाइए, वरना दिन में उठेंगे नहीं और दिन में मुझे काम पर जाना है। और ये कहकर वो लड़की सोने के लिए चली गई और संजय भी सोने के लिए चला गया। सुबह सुबह जब वो लड़की काम पर चली गई और संजय अपना वॉकिंग प्रैक्टिस कर रहा था ताकि वो जल्दी जल्दी चल फिर सके। वो चलते चलते उसी पेड़ के नीचे पहुंच गया और वो याद करने लगा कि आखिर कैसे वो जो लड़की थी वो प्यार से मिट्टी पर हाथ मार रही थी और वो उस मिट्टी को छूकर देखने लगा। तभी उसके हाथ में कुछ चुभा और वो कुछ नोकीली चीज थी। जैसे ही उसने थोड़ा सा मिट्टी को साइड किया तो उसे कुछ सफेद सफेद सा नजर आया और उसने सीधा मिट्टी को साइड करना शुरू कर दिया। साइड करते करते वो जो मिट्टी थी वो हटती गई और एक बहुत बड़ा गड्ढा बनती गई। ये देखकर संजय को यकीन नहीं हुआ और उसने मिट्टी को खोद खोद के काफी बड़ा गड्ढा कर दिया और उसने देखा कि उस गड्ढे के अंदर ढेर सारी बिल्लियों की और कुत्तों की हड्डियां थी, वो भी पूरा कंकाल समेत। ये देखकर संजय को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ कि आखिर एक ही जगह पर इतने सारे कुत्ते बिल्लियों की जो लाशें हैं उनकी हड्डियां कैसे मिल सकती हैं। और कुछ संजय को अजीब लगा। तभी वो धीरे धीरे चलता हुआ उस जगह पर गया जहां पर वो लड़की खाना बनाती थी और जै, और जैसे ही संजय उस जगह पर पहुंचा तो वहां की हालत देखकर उसने तुरंत उल्टी कर दी, क्योंकि वो लड़की जहां पर खाना बनाती थी वहां पर चार कुत्तों के कटे हुए सर और बिल्लियों की जो लाशें थीं वो पड़ी हुई थी और उनमें कीड़े लग गए थे। और संजय को धीरे धीरे समझ आ गया कि वो लड़की जो रोज चिकन के नाम पर उसे खिला रही है वो चिकन नहीं बल्कि यही कुत्ते बिल्ली का मांस है। और संजय वहीं पर खड़े खड़े उल्टियां करने लगा। उसे समझ आ गया कि वो जो लड़की है वो सिर्फ दिखने में शरीफ है और उसके अंदर राक्षस है।
तभी वो दिन में काम करने के बहाने बाहर निकल जाती है और रात के वक्त ही आती है। संजय जो था वो धीरे धीरे उसने सोच लिया कि वो वहां से निकल जाएगा। उसने अपना एक एक कदम रखा और वो उस जगह से दूर जाने लगा। चलते चलते सुबह से शाम हो गई और अंधेरा होने को आ गया। संजय उस जंगल से बाहर भी नहीं जा सकता था, इसलिए वो उस जगह से सिर्फ दूर जा रहा था। लेकिन एक एक कदम रखने की वजह से वो पूरे दिन सिर्फ मुश्किल से आधा किलोमीटर ही चल पाया था। चलते चलते रात के तकरीबन बारह बज गए और संजय जो था वो रुकना नहीं चाहता था। वो बस उस जगह से जितनी दूर हो सकता था उतनी दूर जाना चाहता था। उसने सोच लिया था कि पांच किलोमीटर से पहले रुकना ही नहीं है, चाहे रात से सुबह हो जाए, और वो एक एक कदम करके चल रहा था। तभी उसे वहां पर वही पायलों की आवाज सुनाई दी और उन पायलों की आवाज सुनकर संजय जो था वो बहुत डर गया। उसे यही लग रहा था कि वो लड़की वहीं पर आ रही है और ये बात बिल्कुल सच थी। संजय ने दूर देखा तो वो जो लड़की थी वो भागते हुए उसी की तरफ आ रही थी और संजय बहुत ही ज्यादा घबरा गया। अब संजय दौड़ तो नहीं सकता था, बस छुप सकता था, इसलिए वो अपने आप को छुपाने की कोशिश करने लगा। संजय के पास में आकर रुकी और उस लड़की ने कहा, तुम पागल हो क्या? इतनी रात को कहां जा रहे हो? हाँ? जिसके जवाब में संजय ने कहा, कुछ नहीं, वो मेरा पैर ठीक हो गया था तो मैंने सोचा अब तुम पर क्या बोझ बनना, इसलिए चला जाऊं। फिर उस लड़की ने कहा, क्या तुम्हारा पैर, अगर तुम दो तीन कदम चलने लगे तब तुम चले जाओगे यहां से? हाँ, तुम तो बड़े मतलबी हो। अगर मुझे पहले पता होता कि तुम ऐसे हो तो मैं तुम्हारी मदद करती नहीं, मरने के लिए छोड़ देती। यार इतना मतलबी कोई कैसे हो सकता है? संजय को उस लड़की से डर लग रहा था। वो थी तो बहुत खूबसूरत, एकदम अप्सरा जैसी, लेकिन उसके अंदर की जो हकीकत थी वो संजय को पता चल गई थी, इसलिए संजय को उससे घिन भी आ रही थी। वो लड़की जबरदस्ती संजय को अपने साथ वापस उसी जगह पर ले जाने लगी। संजय ने कई बहाने बनाए, लेकिन उसके सारे बहाने जो थे वो नाकामयाब हो गए। वो लड़की संजय को वापस उसी जगह पर ले आई। थोड़ी देर बाद वो लड़की जो थी वो फिर से वही चिकन वगैरह लेकर संजय के पास आई और उसने उस चिकन को संजय के पास रख दिया। और जैसे ही संजय ने थाली को देखा तो उसने वहीं पर उल्टी कर दी और उसकी उल्टी जो थी वो पूरे बिस्तरे पर फैल गई। ये देखकर उस लड़की ने कहा, क्या हुआ तुम्हें? तुम ठीक तो हो? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? और संजय ने कहा, हाँ ठीक है मेरी तबीयत, तुम इसे ले जाओ, मुझे आज भूख नहीं है, मैं कुछ फल वल खा लूंगा। उसके बाद उस लड़की ने कहा, तुम तो अभी ठीक थे, इसलिए मैं कह रही थी तुम क्यों गए इतनी दूर पैदल पैदल? हाँ बताओ, और कमजोरी आ गई तुम्हारे शरीर में, इतनी मुश्किल से मैंने खिला पिला के तुम्हें ठीक करा था। संजय अपना मुंह साफ करने के लिए थोड़ा सा बाहर निकला और उसने आसमान की तरफ देखा तो आसमान जो था वो पूरा लाल था और उस रात लाल चांद निकला हुआ था, जिसकी वजह से हर जगह सिर्फ लाल लाल नजर आ रहा था। उस लड़की ने कहा, ये चांद तो लाल हो गया, कितना डरावना लग रहा है ना। और उसके बाद संजय ने कहा, हाँ डरावना तो है। अपना मुंह साफ करके वो जो संजय था वो वापस वहीं बेड पर लेट गया और वह खिड़की से, छोटी सी जो खिड़की थी झोपड़ी में, उसी से देखने लगा चांद को। उस लड़की ने कहा, चलो मैं तुम्हारा जख्म देख लूं, अब ठीक हो गया होगा। उसके बाद उस लड़की ने संजय का जख्म देखना शुरू किया। संजय को उस लड़की से डर लग रहा था कहीं वो लड़की कुछ कर ना दे। और तभी उस लड़की ने कहा, तुम्हें मेरे बारे में पता चल गया ना कि रोज मैं तुम्हें कुत्ते बिल्ली का मांस खिलाती हूं। जब संजय ने यह सुना तब उसके पूरे शरीर के जो रोंगटे थे वो खड़े हो गए और उसने कहा, क्या, क्यों मजाक कर रही हो? हाँ मजाक मत करो। उसके बाद उस लड़की ने कहा, मैंने उस पेड़ के नीचे देख लिया, जैसे मैंने गड्ढे को बंद किया था वैसा गड्ढा नहीं था, इसका मतलब तुमने वहां पर खोद कर सब कुछ देख लिया, इसलिए अब झूठ मत बोलो। तुम यही सोच रहे होगे ना कि मैं कैसी इंसान हूं, ये कुत्ते बिल्ली का मांस तुम्हें मैं खिला रही हूं। तो मैं एक बात बता दूं, मैं इंसान नहीं हूं। जैसे ही ये बात संजय ने सुनी तब उसकी जो दिल की धड़कनें थी वो तेज होती जा रही थी और उस लड़की ने मुस्कुराते हुए संजय की तरफ देखा और उस लड़की ने कहा, मैं एक यक्षिणी हूं, समझे तुम? और आज रात की रात मेरे लिए बहुत ज्यादा खास है। आज रात मैं एक पूजा करने वाली हूं और उस पूजा को करने के बाद मेरी शक्तियां जो हैं वो और भी ज्यादा कई गुना बढ़ जाएंगी। लेकिन उस पूजा को करने के लिए कुछ शर्तें हैं। मुझे शादी करनी होगी और अपने पति की बलि चढ़ानी होगी, इसलिए तो मैंने तुम्हें बचाया। अब मैं तुमसे कुछ छुपाना नहीं चाहती। जब तुम्हें मेरी हकीकत इतनी पता चल गई है तो पूरी पता लगने में तो अब पूरी पता लग जाए तो क्या फर्क पड़ता है।
इसलिए मैंने तुम्हारा इतना ख्याल रखा कि आज। उसके बाद संजय ने कहा, नहीं नहीं, मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा, समझी तुम तुम कुछ भी कर लो, मैं तुमसे शादी नहीं करने वाला। और जैसे ही ये बात उस यक्षिणी ने सुनी, वैसे ही उसने मुस्कुराया और उसके मुस्कुराते ही संजय के पैर में एकदम असहनीय दर्द हुआ और वो एकदम चीख पड़ा। संजय ने अपनी पैर की तरफ देखा तो उसके पैर में एक अजीब सी हलचल हुई और उस हलचल को देख के संजय को बहुत घिन सी आई और उसने देखा कि उसके पैर के अंदर से एक बहुत ही मोटा कीड़ा निकल रहा है, रेंगता हुआ। और उस कीड़े को देखकर संजय की आंखों में एकदम खौफ जो था वो भर गया और उसका जो दिल था मानो रुक सा गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसके पैर में से कीड़ा कैसे निकल रहा है और वो चीखने लगा, पागलों की तरह चिल्लाने लगा। और उस यक्षिणी ने कहा, क्या सोच रहे हो, तुम्हारे पैरों में से ये कीड़ा कैसे निकल रहा है? तो तुम्हें इतना हैरान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कुछ ही दिनों में तुम्हारे पैरों में से सौ से भी ज्यादा कीड़े निकलेंगे। पता है कैसे? वो ऐसे क्योंकि मैंने उस दवाई की लेप के साथ में कीड़े मकोड़ों के अंडे भी डाल दिए थे और उस दवाई से तुम्हें दर्द से राहत तो मिल गई, लेकिन तुम्हारे जख्म में वो अंडे भी पहुंच गए। अब वो अंडे धीरे धीरे फूटेंगे तो उनमें से कीड़े तो बाहर आएंगे ही ना। और ये सोचकर उसने अपने हाथ जोड़कर उस यक्षिणी से भीख मांगना शुरू कर दिया कि उसे वो जाने दे। और उस यक्षिणी ने कहा, मुझे पता है कि तुम जिंदा रहना चाहते हो, तो मुझे एक काम करना है, बस तुमसे शादी करनी है। अगर तुम मुझसे सिर्फ शादी ही कर लोगे ना तो मैं तुम्हारी बलि नहीं दूंगी, बस शादी करके तुम्हें छोड़ दूंगी, ठीक है? और ये जो तुम्हारे पैरों में अंडे हैं ना, उनके ऊपर मैं एक ऐसी दवाई लगा दूंगी जिससे सारे अंडे खत्म हो जाएंगे और तुम्हारा पैर जो है वो एकदम ठीक हो जाएगा। तुम्हारे पास सिर्फ सुबह के पांच बजे तक का वक्त है, क्योंकि अगर अब एक अंडा टूटकर उसमें से कीड़ा बाहर आ गया है तो कुछ ही घंटों में सारे अंडे टूट जाएंगे और उनमें से भी कीड़े निकल आएंगे। उसके बाद क्या होगा तुम जानते ही हो। क्या तुम मुझसे शादी करोगे? संजय ने रोते हुए कहा, हाँ हाँ मैं करूंगा, हाँ मैं करूंगा, बस मुझे ठीक कर दो, मेरे पैर को ठीक कर दो, मैं तुमसे शादी करूंगा, लेकिन मेरी बलि मत चढ़ाना, मेरी बलि मत चढ़ाना, हाँ मेरी बलि मत चढ़ाना। उसके बाद उस यक्षिणी ने अपने जादू से वहां पर एक शादी का मंडप तैयार किया और उसने संजय को उठने के लिए कहा। संजय ने मजबूरन उस यक्षिणी के साथ शादी करी क्योंकि उसके पास कोई और रास्ता नहीं था। अगर वो यक्षिणी से शादी नहीं करता तब उसकी मौत काफी तड़प तड़प कर होती। वो जैसे जैसे यक्षिणी के साथ फेरे ले रहा था वैसे वैसे उसे अपने किए गए कर्म याद आ रहे थे कि आखिर उसने कैसे लोगों को परेशान किया, लड़कियों को छेड़ा, कई लोगों को मारा, कितनों की उसने जिंदगियां खराब कर दी। उसे अपना एक एक किया हुआ गलत काम याद आ रहा था और वो पछता रहा था कि आखिर उसने ऐसा गलत रास्ता क्यों अपनाया, क्योंकि उसे कहीं ना कहीं यही लग रहा था कि ये सब जो कुछ भी उसके साथ हो रहा है वो सब कुछ उसके कर्मों की सजा है। एक एक फेरे के साथ उसका जो पैर का दर्द था वो बढ़ता जा रहा था, क्योंकि एक एक करके उसके पैर में जो अंडे थे वो टूट रहे थे और उसमें से कीड़े बाहर आ रहे थे और कई कीड़े तो जमीन पर गिर गए थे और कई कीड़ों ने उसके पैर के मांस को खाना ही शुरू कर दिया था। काफी दर्द सहते हुए, दर्द से कराहते हुए, एक नरक जैसा दर्द सहते हुए उसने सात फेरों को पूरा किया और जैसे ही फेरे पूरे हुए तो उसने उस यक्षिणी से भीख मांगी, देखो अब शादी हो गई है और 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 अब मुझे छोड़ दो, अब मुझे छोड़ दो ना, अब अब देखो, अब तुमने जो कहा था वो हो गया, तुमने कहा मुझसे शादी कर लो तो मुझे छोड़ दोगी, मैंने शादी कर ली, अब मुझे छोड़ दो और इस पर दवाई लगा दो वरना मैं मर जाऊंगा। उसके बाद उस यक्षिणी ने कहा, किसने कहा हमारी शादी हो गई है? और संजय ने कहा, अभी तो शादी हुई, मैंने सात फेरे भी ले लिए, जो जो तुमने कहा वो मैंने किया, शादी तो हो गई ना। जिसके जवाब में उस यक्षिणी ने कहा, हाँ वैसे तो शादी हो गई, लेकिन अभी हम सही मायने में पति पत्नी नहीं बने हैं। वो हम तब तक नहीं बनेंगे जब तक हम सुहाग रात नहीं मनाएंगे। इसलिए चुपचाप से जहां पर तुम सोते थे वहां पर लेट जाओ। संजय के पास कोई रास्ता नहीं था। उसने अपने आप को इससे ज्यादा बेबस, मजबूर और असहाय कभी नहीं देखा था। वो वहीं जाकर लेट गया और उस यक्षिणी ने धीरे धीरे करके उसके सारे कपड़े उतार दिए और उसके पास आने लगी। उस यक्षिणी ने भी खुद के भी सारे कपड़े उतार दिए और वो संजय के साथ शारीरिक संबंध बनाने लगी। कई घंटों तक वो यक्षिणी संजय के साथ शारीरिक संबंध बनाती रही और संजय जो था वो अपने पैर के दर्द से तड़पता रहा। वो बार बार उस यक्षिणी से भीख मांग रहा था कि वो उसके पैर को ठीक कर दे, लेकिन वो यक्षिणी लेकिन वो यक्षिणी सिर्फ शारीरिक संबंध बनाने में व्यस्त थी।
संजय ने फिर अपने पैर की तरफ देखा तो उसके पैर की जो हड्डी थी वो नजर आने लगी थी, क्योंकि जितने भी कीड़े बाहर निकले थे उन्होंने उसके पैर के सारे मांस को खा लिया था। तभी अचानक से उसका पैर जो था वो एकदम फट गया और उसमें से कई सारे कीड़े बाहर निकल आए। और जैसे ही संजय का पैर फटा तो ढेर सारा खून वहां पर बह गया और संजय की एक बहुत ही दर्दनाक मौत हो गई। उस यक्षिणी ने संजय के शरीर का सारा खून पी लिया और सारा खून पीने के बाद उसने संजय की लाश को उसी पास वाली नदी में फेंक दिया और उसने अपनी पूरी पूजा को कंप्लीट किया और अपनी शक्ति को उसने कई गुना ज्यादा बढ़ा लिया। संजय और विकास का जो सफर था वो काफी दर्दनाक था। विकास को तो फिर भी एक आसान मौत मिल गई, लेकिन संजय को काफी दर्दनाक और घिनौनी मौत मिली। कहते हैं कि आज भी यक्षिणी उसी जंगल में रहती है और अपनी ताकत बढ़ाने के लिए वो अपने अगले शिकार का इंतजार करती है। तो कमेंट सेक्शन में अपने बारे में जरूर बताइएगा कि क्या आप उसके साथ शादी करने के लिए तैयार हैं। लेकिन याद रखिएगा, आपको वो सारे दर्द सहने पड़ेंगे जो दर्द संजय ने सहा है। आकाश और अभिषेक एक दूसरे के पक्के बेस्ट फ्रेंड थे। वो दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे और उनका नाम उनके कॉलेज में तो क्या, अगल बगल जितने भी कॉलेज थे सब में बदनाम था, क्योंकि वो दोनों एक नंबर के बदमाश थे। उन दोनों के पापा एक बहुत ही बड़े बिजनेसमैन थे, इसलिए उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी। जिस कांड को करने के बारे में सोचकर ही किसी आम स्टूडेंट की हालत खराब हो जाती थी, उन कांडों को करना उन दोनों के लिए आम बात थी। लेकिन जब भी वो ऐसे कांड करते तो उनके पिताजी उन दोनों को बचा लेते। उनके पास बहुत ही ज्यादा पैसा था, इसलिए वो हर किसी का पैसे से मुंह बंद करवा देते थे और इसी कारण की वजह से वो दिन पर दिन बिगड़ते जा रहे थे। एक रात की बात है, वो दोनों एक दूसरे के साथ बैठकर बातचीत कर रहे थे और तभी उनके पास से एक सुपर बाइक निकली। उस सुपर बाइक की आवाज सुनकर ही अभिषेक ने कहा, वाह क्या बाइक है, इसकी आवाज काफी अच्छी है ना? आकाश ने कहा, आवाज तो बहुत अच्छी है, चलाने में बहुत मजा आएगा। वैसे तुमने ध्यान दिया कौन सी बाइक है? और उसके बाद अभिषेक ने कहा, मेरे ख्याल से कोई आ, कंपनी मुझे याद नहीं, लेकिन आवाज़ से लग रहा था कि हायाबूसा है, है ना? और उसके बाद आकाश ने कहा, हम्म, मुझे भी वही लग रहा है। फिर वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे और उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अभिषेक ने कहा, क्या भाई, क्या सोच रहा है? और आकाश ने फिर जवाब दिया, वही जो तू सोच रहा है। और उसके बाद वो दोनों हंसने लगे। कुछ दिनों बाद वो दोनों बाइक के शोरूम में पहुंचे और वहां पर उन्होंने अपने अपने लिए सुपर बाइक्स पसंद करी। लाखों रुपए की बाइक उन्होंने चंद मिनटों में खरीद ली। उसके बाद क्या था, उन्होंने उस बाइक पर बैठकर पूरे शहर में जैसे कोरामी मचा दिया। रोज रात को वो दोनों रेस करने के लिए निकल पड़ते थे। जब भी रात के 11-12 बजते तब वो अपने घर से निकलते और अपनी सुपर बाइक्स पर रेस करते। ऐसे ही एक रात वो दोनों रेस करते करते शहर के सबसे सुनसान जंगल में पहुंच गए। वो दोनों आपस में ही रेस कर रहे थे और रेस जीतने के चक्कर में वो दोनों ये भूल गए कि वो जो बाइक है वो जितनी स्पीड में जाती है उतना ही एक्सीडेंट होने का खतरे को भी बढ़ा देती है। और यही बात वो दोनों जीत की लालच में भूल गए। ना ही आकाश ने स्पीड पर इतना ध्यान दिया, ना ही अभिषेक ने। और उस सुनसान जंगल में जाकर रास्ता ऊबड़ खाबड़ होने की वजह से दोनों की जो बाइक थी वो डिसबैलेंस हो गई और दोनों की बाइक एक पेड़ से जा टकराई। बाइक के टकराते ही वो दोनों कई फुट दूर गिरे और उसके बाद उन्होंने अपना सर पकड़ा और वो उठे तो उन्होंने देखा कि उनकी बाइक पे आग लग गई थी और वो दोनों उस बाइक से दूर भागे। देखते ही देखते दोनों बाइक ब्लास्ट हो गई और वहां पर आग लग गई। अभिषेक बहुत ही ज्यादा घायल हो गया था। वो तो हेलमेट ने उन दोनों की जान बचा ली थी। अगर हेलमेट ना होता तो उनका जो सर था उसके टुकड़े टुकड़े होना पक्का था। घायल होने के बाद भी उन्होंने एक दूसरे को संभाला और उसके बाद किस्मत से वो जो बाइक की आग थी वो ज्यादा जंगल में पेड़ों में नहीं फैली और वहीं पर खत्म हो गई। और ये देखने के बाद वो दोनों आपस में बातें करने लगे। तेरा तेरा फोन कहाँ है? मुझे तो लग गई यार, मैंने सोचा नहीं था यार कि बाइक डिसबैलेंस हो जाएगी। मैंने ध्यान नहीं दिया कि ये जंगल है और यहाँ के रास्ते इतने अच्छे नहीं होते कि हम इतने स्पीड में बाइक चला पाए। आ, मेरे ख्याल से मेरी पसली पर लगी है। और उसके बाद आकाश ने कहा, तेरे से ज्यादा मेरी हालत खराब है, मुझे भी काफी चोट आई है, मेरे मुंह से तो ब्लड भी निकल रहा है, मेरे फोन की तो ऐसी की तैसी हो गई, पता ही नहीं चल रहा कि ये फोन है ये क्या है, कबाड़ा बन चुका है। अब यहां किससे मदद मांगे?
उन दोनों को समझ आ गया था कि वो दोनों एक बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंस चुके थे। उनके दोनों मोबाइल्स खराब हो चुके थे और उनकी बाइक्स जो थी वो ब्लास्ट हो चुकी थी और किसी काम की नहीं बची थी। वो एक सुनसान जंगल में थे जहां पर दूर दूर तक मदद का कोई नामो निशान नहीं था। उन दोनों को काफी चोटें लगी थी, इसलिए वो दोनों दर्द से कराते हुए बेहोश हो गए। थोड़ी देर बाद अभिषेक की आंखें खुली तो उसे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था। उसकी आंखें खुली तो उसने आसपास देखा कि वो एक छोटे मोटे घर में है। उस घर की हालत काफी खराब थी, लेकिन घर ठीक ठाक था। उसने अपने शरीर को देखा तो शरीर पर कई जगह पट्टियां बंधी हुई थी। उसकी काफी जगह चोट आई थी, पैर में, पसली में और न जाने कहां कहां। और उसके बाद उसने आसपास देखा तो उसे अभिषेक भी नजर आ गया। अभिषेक को भी काफी चोट आई थी और उसके शरीर पर भी काफी जगह पट्टियां लगी हुई थी। आकाश ने मुंह खोलकर अभिषेक को उठाने की कोशिश करी। आकाश ने कहा, अभिषेक, अभिषेक, अभिषेक उठ यार, उठ, अरे होश में है कि नहीं है? अभिषेक ने कोई जवाब नहीं दिया और आकाश जो था वो बार बार अभिषेक को उठाने की कोशिश कर रहा था। तभी वहां पर किसी के आने की आवाज सुनाई दी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई लड़की पायल पहनकर वहां पर आ रही हो। तभी उस कमरे का जो दरवाजा था वो खुला और वहां पर एक लड़की आई। उस लड़की के हाथ में कुछ दवाइयां थी और उन दवाइयों को देखकर आकाश ने कहा, तुम कौन हो और और हम यहां क्या कर रहे हैं? आकाश बहुत ही ज्यादा कमजोर था, इसलिए उसकी नजरें जो थी वो धुंधली धुंधली हो गई थी और उसे इतना समझ आ रहा था कि ये जो कोई भी है वो एक लड़की है, उससे ज्यादा उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तभी उस लड़की ने एक दवाई जो थी वो आकाश को पिलाई और उस दवाई को पीने के बाद उसके शरीर में थोड़ी बहुत ताकत आई और वो सब कुछ साफ साफ देखने लगा। और जैसे ही उसने उस लड़की को देखा, उस लड़की की खूबसूरती को देखकर आकाश जो था वो एकदम देखता ही रह गया। उसके दिल की जो धड़कनें थी वो काफी तेज हो गई और आकाश ने कहा, तुम कौन हो और हम यहां क्या कर रहे हैं? तभी उस लड़की ने कहा कि आप ज्यादा अपने आप को टेंशन मत दीजिए, अभी आपको आराम करने की जरूरत है। आप दोनों मुझे जंगल में मिले और आपकी हालत बहुत ही ज्यादा खराब थी। मैंने वहां पर देखा कि आपकी बाइक्स जो थी उनमें आग लग गई थी और वो दोनों ब्लास्ट हो चुकी थी। मैं समझ गई कि आपका बहुत भयानक एक्सीडेंट हुआ है।
मेरे पास सुविधा नहीं थी मदद बुलाने की, इसलिए मैं आपको अपने घर में ले आई ताकि मैं आपका इलाज कर सकूं। आप चिंता मत करिए, मुझे आयुर्वेद का बहुत ज़्यादा ज्ञान है, मैं आपको ठीक कर दूंगी। जब ये बात आकाश ने सुनी तब उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, क्योंकि वो मन ही मन उस लड़की को पसंद करने लगा था। उस लड़की की खूबसूरती ही ऐसी थी जिसे देखकर कोई भी अपना दिल हार जाए। तभी अभिषेक के शरीर में भी हलचल होने लगी, उसकी उंगलियां भी हिलने लगी, वो भी दर्द से कराता हुआ उठा। अभिषेक ने कहा, आ, अरे यार, सर बड़ा दुख रहा है। आकाश, आकाश कहाँ है तू? उसके बाद आकाश ने जवाब दिया, यहीं पर हूं भाई, यहीं पर हूं। और फिर अभिषेक ने आंखें खोली तो उसने वही नजारा देखा। उसकी काफी शरीर पर पट्टियां बंधी हुई थी और वो एक घर में था। अभिषेक ने बगल में देखा तो आकाश भी वहीं पर था और वो लड़की भी वहीं पर थी। जैसे ही अभिषेक ने उस लड़की को देखा तो उसकी दिल की धड़कनें भी तेज हो गई और वो भी हैरान हो गया कि आखिर इतनी खूबसूरत लड़की क्या दुनिया में हो सकती है। वैसे तो उन्होंने शहर में कई खूबसूरत लड़कियों को देखा था, लेकिन उस लड़की की खूबसूरती के आगे सबकी खूबसूरती बेकार थी। अभिषेक ने भी वही सवाल जवाब पूछे, तुम कौन हो और क्या तुम हमें लेकर आई हो? हाँ, जवाब दो। और उसके बाद उस लड़की ने कहा, हाँ मैं आपको लेकर आई हूँ क्योंकि आपकी बाइक्स का एक्सीडेंट हो चुका था और मेरे पास मदद बुलाने के लिए सुविधा नहीं थी। आप घबराइए मत, मुझे आयुर्वेद का ज्ञान है, मैं आपको ठीक कर दूंगी। उसके बाद अभिषेक ने कहा, अच्छा ठीक है, अगर तुम ठीक कर दोगी तो। उसके बाद वो लड़की जो थी उसने कहा, आप दोनों आराम करिए, मैं कुछ और दवाइयां लेकर आऊंगी, ठीक है? ये कहकर वो लड़की कमरे से चली गई और अभिषेक ने धीमी सी आवाज में कहा, भाई तुझे इसके इलाज पर भरोसा है क्या? मैं तो कहता हूं हॉस्पिटल से एम्बुलेंस बुलवा ले। हाँ, इसके पास फोन वगैरह कुछ तो होगा जिससे एम्बुलेंस आ सके। उसके बाद आकाश ने कहा, तेरा दिमाग खराब है क्या? हाँ, ऐसी खूबसूरत लड़की के हाथों तो मैं मरना ही पसंद करूंगा। यह तो मुझे आज जहर दे दे, वो भी खुशी खुशी पी जाऊंगा। जैसे ही ये बात अभिषेक ने सुनी तब उसने कहा, क्या क्या तुझे भी ये पसंद आ गई है?
अब ये मत बोलियो कि तुझे भी पसंद आ गई है, क्योंकि मैंने पहले देखा है और मुझे पसंद आ गई है, तो बकवास मत कर। अभिषेक ने जवाब दिया, हाँ हाँ देखते हैं, अभी तो अपनी हालत की चिंता कर, ऊपर से नीचे तक पूरी जगह पट्टी बंधी हुई है, हाय बहुत दर्द हो रहा है। उस लड़की ने उन दोनों को चलने फिरने लायक बना दिया और वो दोनों धीरे धीरे ठीक होने लगे। उस लड़की का जो इलाज था वो बहुत ही ज़्यादा असरदार था। वो दोनों जब ठीक हो गए तब सुबह सुबह उन दोनों ने उस लड़की से कहा, अगर आप नहीं होती तब तो हम दोनों की जान पक्का चली जाती। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तो बहुत ही ज़्यादा दिल की अच्छी है, आपकी मदद के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर कभी हम आपके लिए कुछ कर पाएँ तो हमें मौका ज़रूर देना। उसके बाद उस लड़की ने कहा, हाँ हाँ कोई बात नहीं, अब आप चलने फिरने लायक हो गए हैं, वही बहुत बड़ी बात है। सुबह सुबह का वक्त था और उसके बाद में सुबह सुबह का वक्त था और उस लड़की ने अभिषेक और आकाश के लिए कुछ खाने के लिए बनाया और उन दोनों को परोस दिया। उन्होंने जैसे ही नाश्ता किया तो उन्हें नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। अभिषेक ने कहा, बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसी चीज़ तो मैंने आज तक कभी नहीं खाई। आकाश ने भी नाश्ते की खूब तारीफ करी। तभी आकाश ने कहा, अभिषेक मुझे लगता है कि हमें इनके लिए कुछ करना चाहिए, ये इस खराब से घर में रहती है, पापा से बोल के ये घर तोड़वा के एक अच्छा सा घर बनवा दे इनके लिए। उसके बाद अभिषेक ने कहा, हाँ हाँ भाई मेरी तरफ से डन है, बनवा दे। उसके बाद उस लड़की ने कहा, नहीं नहीं नहीं, ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये जो घर है वो मेरे पिताजी की आखिरी निशानी है और मैं इसके साथ कोई भी छेड़खानी पसंद नहीं करती, इसलिए तो मैं इतने सालों से यहीं पर रह रही हूँ। मेरे पिताजी एक शिकारी थे और वो यहीं पर रहकर शिकार किया करते थे। उनके जाने के बाद ये घर ही उनकी निशानी है और मैं इस घर को छोड़कर कहीं जाना नहीं चाहती और ना इस घर को बदलना चाहती हूँ। उसके बाद अभिषेक और आकाश ने कहा, अगर ऐसी बात है फिर तो ठीक है, हम आपके घर को कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई और मदद आपको हमसे कुछ भी चाहिए हो, पैसे कुछ भी। और उस लड़की ने कहा, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, आप दोनों ठीक हो गए हैं, अगर आप कुछ देना ही चाहते हैं तो दोस्ती का हाथ बढ़ाइए, दोस्ती कर लेते हैं। अभिषेक और आकाश एक दूसरे की तरफ देखने लगे और उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उन्होंने कहा, हाँ हाँ नेकी और पूछ पूछ, बिल्कुल, आज से हम दोनों दोस्त हैं। क्या आपके पास फोन है, मैं आपका नंबर ले लूं? उस लड़की ने कहा, नहीं मेरा नंबर तो नहीं है, मेरे पास फोन नहीं है। उसके बाद आकाश ने कहा, इतनी सी बात, आपको फोन दिलवा देते हैं, आप फोन रखिए अपने पास। और उस लड़की ने कहा, नहीं नहीं मुझे फोन नहीं चाहिए, आपको जब भी मिलना होगा तो आप रात के वक्त यहाँ पर आ जाइएगा, मैं रात के वक्त यहीं पर रहती हूँ। उसके बाद आकाश ने पूछा, रात के वक्त आप यहाँ रहती है तो दिन में? और उस लड़की ने जवाब दिया, मैं यहीं जंगलों में निकल जाती हूँ और फूल वूल तोड़ती हूँ, वही फूल बेचकर मेरा गुजारा चलता है। जब ये बात अभिषेक और आकाश ने सुनी तो उन्हें काफ़ी बुरा लगा, क्योंकि वो उस लड़की के लिए कुछ करना चाहते थे, लेकिन वो लड़की कुछ भी फेवर लेने से मना कर रही थी। वो दोनों उस लड़की को पसंद करने लगे थे और वो उस लड़की के लिए कुछ भी कर सकते थे। आखिर में उस लड़की ने उन दोनों से कहा, ठीक है आप जाइए, अब आप घर जाइए वरना आपके घर वाले फिक्र कर रहे होंगे। वो दोनों घर से बाहर निकले और उन्होंने कहा, अगर आप हमें जंगल के बाहर तक छोड़ देती तो बहुत आसानी होती, मतलब मेहरबानी होती, क्योंकि यहाँ से रास्ता मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। उस लड़की ने कहा, नहीं मैं अपना घर छोड़कर नहीं जा सकती ऐसे, आप प्लीज़ यहाँ से सीधा जाएंगे ना, आप यहाँ से सीधा बस जाइए, आप मेन रोड पर पहुँच जाएंगे, वहाँ से आपको सवारी मिल जाएगी, या तो आप थोड़ा सा पैदल चलेंगे ना, आ, तकरीबन आठ दस किलोमीटर, तो आप जंगल से बाहर निकल जाएंगे। जैसे ही ये बात आकाश और अभिषेक ने सुनी तब उनका मुंह खुला का खुला रह गया और उन्होंने कहा, क्या आठ दस किलोमीटर, इतने में तो हमारी मौत हो जाएगी, इससे अच्छा तो आप हमें बचाते ही नहीं, आठ दस किलोमीटर चलने से तो बच जाते। और फिर अभिषेक ने कहा, अरे बस कर भाई, ज्यादा जोक हो गया, चल चलते हैं। वो दोनों वहां से निकल गए और वो जो लड़की थी उसने घर का दरवाजा बंद कर दिया। अभिषेक और आकाश पूरे रास्ते उस लड़की के बारे में ही बात करते रहे और जब वो मेन रोड पर पहुंचे तो वहां से एक ट्रक गुजर रहा था। उस ट्रक वाले से लिफ्ट मांगकर वो दोनों शहर में पहुंच गए। उन दोनों के ख्याल में वही लड़की आ रही थी और जा रही थी। उन दोनों को जैसे उस लड़की से प्यार हो गया था। यहां तक कि उन दोनों ने यह सपना भी सजा लिया था कि वो उस लड़की से ही शादी करेंगे। एकदम सिंपल, खूबसूरत और स्वभाव में बहुत ही ज्यादा अच्छी। रात के तकरीबन आठ बजे हुए थे और वो दोनों अपने अपने घर में थे। तभी अभिषेक ने आकाश को कॉल किया। आकाश ने कॉल उठाया तो सामने से अभिषेक ने कहा, भाई एक काम करें, वापस उस लड़की के पास चले, उसने कहा था कि वो रात को वहां मिलेगी, एक बार चलते हैं ना, मेरा बहुत मन कर रहा है उस लड़की से मिलने का। उसके बाद अभिषेक ने कहा, हाँ हाँ भाई जरूर चलते हैं, मेरा भी बहुत मन कर रहा है, और इस बार कार लेकर चलेंगे और थोड़ा स्पीड कम, क्योंकि अब मुझे ओवर स्पीडिंग से बहुत डर लगने लगा है। उसके बाद आकाश और अभिषेक दोनों हंसने लगे और वो एक कार लेकर जंगल के बाहर पहुंचे। जंगल के अंदर कार नहीं जा सकती थी, इसलिए आगे का रास्ता उन्होंने पैदल तय किया। जब वो काफी जंगल के अंदर घुस गए तब उन्हें वही घर नजर आया और उन दोनों की रफ्तार जो थी वो काफी ज्यादा हो गई। जैसे ही वो घर के बाहर पहुंचे और उन्होंने दरवाजा खटखटाया तब अंदर से आवाज आई, कौन?
उसके बाद आकाश और अभिषेक ने कहा, हम हैं, आपसे मिलने के लिए आए हैं। उसके बाद उस लड़की ने दरवाज़ा खोला और उसने कहा, आप दोनों आप दोनों आ गए? मुझे तो लगा था आप मुझे भूल जाएंगे। आकाश और अभिषेक ने कहा, आपको तो अब हम कभी नहीं भूल सकते, आप हमारे दिल में बस गई हैं। जब ये बात उस लड़की ने सुनी तब वो हंसने लगी और उसने कहा, चलिए अंदर अंदर बैठ जाइए, मैं आपको अच्छी अच्छी चाय पिलाती हूँ। और वो दोनों अंदर बैठ गए। उस लड़की ने उन दोनों के लिए चाय बनाई। चाय पीते पीते आकाश की जो नज़र थी वो घर के कुछ सामानों पर गई। उसने देखा कि ढेर सारे फल और फूल और एक लाल किताब वहीं टेबल पर रखी हुई थी। उस लाल किताब और बाकी के सामान को देखकर आकाश ने पूछा, तुम मुझे एक बात बताओ, ये सारा जो सामान है वो क्यों है तुम्हारे पास? मतलब ये फल फूल का तो समझ आता है, लेकिन ये किताब किस चीज़ की है? उसके बाद उस लड़की ने बताया, बस अब मैं आपको क्या बताऊं, ये मेरी पुश्तैनी किताब है। सबसे पहले मेरे पिता के पास थी, अब मेरे पास है और ये कई पीढ़ियों से चलती हुई आ रही है। मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ इस किताब का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। इस किताब में पूजा की विधि लिखी हुई है और हर साल मैं इस किताब को निकालती हूँ और इसमें जो विधि लिखी गई है उस विधि के द्वारा मैं पूजा करती हूँ। उसके बाद अभिषेक ने पूछा, अच्छा तो कब है ये पूजा? उस लड़की ने जवाब दिया, ज़्यादा दिन नहीं रह गए, तकरीबन पाँच दिन है, पाँच दिन बाद ये पूजा है। और हाँ, आप दोनों को आना है क्योंकि मेरा कोई दोस्त नहीं है, इस जंगल में अकेले रहती हूँ और दिन भर ऐसे ही काम करने में निकल जाता है। अगर आप दोनों आएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आकाश और अभिषेक दोनों मुस्कुराने लगे। अभिषेक ने कहा, मैं तो ज़रूर आऊँगा, इसका पता नहीं। और फिर आकाश ने कहा, अच्छा ऐसा क्यों, मैं भी आऊँगा, मैं भी तो दोस्त हूँ। और वो दोनों हंसने लगे और साथ ही साथ वो लड़की भी हंसने लगी। उस लड़की ने कहा, आप दोनों बहुत ही अच्छे हैं, वरना आजकल के लोग एक बार अगर मतलब निकल जाए तो वापस नहीं आते, लेकिन आप लोग देखो मिलने के लिए आए हैं। उसके बाद आकाश ने कहा, अब आप हैं ही इतनी अच्छी, आपसे मिले बगैर रहा ही नहीं गया। और अभिषेक ने भी इस बात पर हाँ में सर हिलाया। बातें करते करते काफी रात हो गई। उसके बाद उस लड़की ने कहा, आप अपने घर पर एक बार बता दीजिए ना कि आप यहाँ पर हैं और रात बहुत ज़्यादा हो गई है, अब आप इतनी रात को जंगल से बाहर निकल पाएंगे? उसके बाद आकाश ने जवाब दिया, हाँ मैं अपने घर पर कॉल कर देता हूँ और अभिषेक तू अपने घर पर कॉल कर दे, ऐसे कुछ बहाना लगा दे, ठीक है। उसके बाद अभिषेक ने हाँ में सर हिलाया। उन दोनों ने अपने अपने घर पे कॉल किया और बहाने लगा दिए और बहाने लगाने के बाद उन्होंने फ़ोन रखा। उस लड़की ने कहा, तो आज रात क्या खाएंगे आप? अब देखिए मेरी इस छोटे से घर में ज़्यादा कुछ नहीं है बढ़िया बनाने के लिए। और अभिषेक ने कहा, आप जो बना दीजिए, अब आपके घर हम मेहमान हैं, अब आप अच्छा ही खिलाएंगी कुछ। उसके बाद उस लड़की ने कहा, हाँ वो तो है। वो खाना बनाने के लिए चली गई और आकाश और अभिषेक दोनों एक दूसरे की तरफ देख रहे थे और उनके अंदर पहली बार एक दूसरे के लिए गुस्सा नजर आ रहा था, क्योंकि वो दोनों ही उस लड़की से प्यार करने लगे थे। आकाश को ये लग रहा था कि अभिषेक बुरा है क्योंकि वो आकाश और उस लड़की के बीच आ रहा था। वहीं दूसरी तरफ अभिषेक को लग रहा था कि आकाश बुरा है क्योंकि वही सेम हाल दोनों का था। दोनों एक दूसरे के लिए काफी ज्यादा नफरत रखने लगे थे। उन दोनों को काफी चिढ़ मचने लगी थी एक दूसरे से। धीरे धीरे ये जो नफरत थी वो बढ़ने लगी। पहले तो ये नफरत नजर नहीं आती थी, लेकिन बीते कुछ दिनों में ये जो नफरत थी वो बढ़ने लगी। उन दोनों ने एक दूसरे से बात करना कम कर दिया और एक दूसरे के साथ घूमना फिरना कम कर दिया। और तकरीबन पांच दिन बाद वो दोनों एक साथ फिर से उस लड़की के घर पर पहुंचे, क्योंकि उस लड़की के घर में पूजा थी। वो दोनों घर पर उस पूजा को अटेंड करने के लिए ही आए थे, लेकिन अंदर अंदर उन्हें पूजा से कोई मतलब नहीं था। उन्हें बस उस लड़की से मिलना था और बातचीत करनी थी। जैसे ही आकाश और अभिषेक दोनों घर के अंदर पहुंचे तो वहां पर काफी सारा मतलब पूजा का सामान रखा हुआ था। और अभिषेक ने कहा, अरे वाह, पूजा तो काफी अच्छी होने वाली है लग रहा है। और उस लड़की ने कहा, हाँ बस आपका ही इंतजार था, आप जो है बैठ जाइए, मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए लेकर आती हूँ। और फिर अभिषेक ने कहा, नहीं नहीं आप इतना परेशान मत होइए, क्योंकि पूजा का इतना सारा सामान देखकर मैं समझ गया कि आप सुबह से परेशान हो रही है। और आकाश ने कहा, हाँ बिल्कुल, अभिषेक बिल्कुल ठीक कह रहा है। वो दोनों वहीं पूजा में बैठ गए। आकाश और अभिषेक दोनों बैठे हुए थे और इंतजार कर रहे थे कि कब पूजा स्टार्ट हो। और वो जो लड़की थी वो अपना बाकी का जो काम था उसे निपटा रही थी। तभी आकाश ने देखा कि उस लड़की के हाथ में एक ब्रेसलेट है और उस ब्रेसलेट में हीरे जड़े हुए थे। उस ब्रेसलेट को देखकर आकाश को लगा कि यार ये लड़की इतनी गरीब है, ये ऐसे डायमंड का ब्रेसलेट तो अफोर्ड कर नहीं सकती, तो इसके पास ये डायमंड का ब्रेसलेट आया कैसे? उसने बातों बातों में ही पूछ लिया, अरे मुझे एक बात बताओ, ये तुम्हारा ब्रेसलेट बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है, कितने का लिया तुमने?
और उस लड़की ने कहा, ये ब्रेसलेट, अरे ये ब्रेसलेट मेरा थोड़ी है, मुझे गिफ्ट मिला है। कल रात अभिषेक जी आए थे और इन्होंने ये ब्रेसलेट मुझे गिफ्ट किया था। जैसे ही ये बात आकाश ने सुनी तब उसका जो खून था वो मानो खौल सा गया और वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गया। उसने जैसे तैसे अपने गुस्से को शांत किया और उसने पूछा, अभिषेक तू कल यहां पर आया था और ये ब्रेसलेट तूने इसे दिया है? और उसके बाद अभिषेक ने कहा, हाँ मैं कल यहीं से गुजर रहा था तो मैं सोचा एक बार यहां पर आकर देख लूं और थोड़ा मिलजुल लूं। उसके बाद आकाश ने बहुत गुस्से भरी निगाहों से अभिषेक को देखा और उसने चिल्लाते हुए कहा, सुन मेरी बात, इसके बीच और मेरे बीच मत आ, समझा? मैं इससे प्यार करता हूं और ये मेरी है। ये दो कौड़ी के ब्रेसलेट देकर इसे फंसाने की कोशिश मत कर। इससे मैं शादी करूंगा, इसे रानी बनाकर रखूंगा। ऐसे तेरे से ये उम्मीद नहीं थी, तू इतना गिरा हुआ निकलेगा। मैं इससे प्यार करता हूं, क्या तुझे पता नहीं? जैसे ये बात उस लड़की ने सुनी तो उसने कहा, क्या आप आ, आप मुझसे प्यार करते? लेकिन हम तो दोस्त थे ना। तभी अभिषेक ने कहा, सुन मेरी बात, तेरा प्यार है चार दिन वाला। मैं जिंदगी भर के लिए इसे अपने साथ रखना चाहता हूं, इसे अपनी वाइफ बनाना चाहता हूं, समझा? तेरा जो टाइम पास वाला प्यार है ना, मैं उसे अच्छे से समझता हूं। और रही बात इसकी, तो ये मेरी बीवी बनेगी, मैं इसके साथ शादी करूंगा और हमेशा इसे खुश रखूंगा, समझा? तेरा कोई हक नहीं बनता। आज तक तूने मेरे लिए किया ही क्या है? हाँ, दोस्ती को इतने साल हो गए, जो मैंने बोला वो तूने कभी किया? उल्टा मैंने ही तेरी बात मानी है, जो तूने बोला वही मैंने किया, समझा? तूने कभी मेरी वाली नहीं करी, लेकिन मेरी बात सुन ले, ये मेरी है और ये मेरी ही रहेगी, इसे और मुझे कोई अलग नहीं कर सकता। वो जो लड़की थी वो हैरान हो गई, उसे बहुत ज्यादा अजीब लगने लगा कि आखिर वो तो सिर्फ दोस्ती चाहती थी, लेकिन ये दोनों तो उससे प्यार कर बैठे। आकाश और अभिषेक के बीच लड़ाई इतनी ज्यादा बढ़ गई कि वो दोनों ने एक दूसरे की कॉलर पकड़ ली। उस लड़की ने कहा, आप दोनों प्लीज शांत हो जाइए, ना मुझे आपसे शादी करनी है ना आपसे, समझे आप? मुझे दोनों में से किसी से शादी नहीं करनी और मुझे आपके पैसों का कोई लालच नहीं है। रही बात इस ब्रेसलेट की, ये लीजिए अपना ब्रेसलेट और आप दोनों यहां से चले जाइए। मैंने तो सोचा था मैं आपसे दोस्ती करूंगी, लेकिन लेकिन आप दोनों तो मेरे बारे में कुछ और ही सोचने लगे। मुझे आप में से किसी से कोई रिश्ता नहीं रखना, आप चले जाइए।
और ये कहकर उस लड़की ने उन दोनों को घर से बाहर कर दिया और ये बात उन दोनों को बहुत ही ज्यादा खराब लगी। वो दोनों एक दूसरे से और भी ज्यादा नफरत करने लगे। उनकी जो लड़ाई थी वो बढ़ गई और वो दोनों उसी जंगल में हाथापाई करने लगे। ना ही आकाश अभिषेक को छोड़ रहा था, ना ही अभिषेक आकाश को छोड़ रहा था। वो दोनों काफी बुरी तरह से एक दूसरे को मार रहे थे। कभी आकाश का खून निकलता और कभी अभिषेक का। तभी हाथापाई में आकाश के हाथ में एक बड़ा सा पत्थर आ गया और वो जो पत्थर था उसने अभिषेक के सर पर दे मारा और उस पत्थर के लगते ही अभिषेक के सर से एकदम खूनी खून बहने लगा और वो वहीं पर मर गया। उसके खून से वो जो पूरी जमीन थी वो लाल हो गई। और आकाश जो था, जब उसका गुस्सा शांत हुआ तब उसे समझ आया कि आखिर उसने क्या कर दिया है। उसने तुरंत उस लड़की के घर का दरवाजा जो था वो खटखटाना शुरू किया। उस लड़की ने कहा, देखिए मैंने आपसे कहा ना मुझे आपसे कोई रिश्ता रखना है ना उनसे, आप दोनों यहां से चली जाइए। उसके बाद आकाश ने रोते हुए कहा, तुम मेरी बात सुनो, अगर तुम मेरी मदद नहीं करोगी तो तो मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस जाऊंगा। प्लीज प्लीज मेरी मदद करो, तुम तो हमेशा से सबकी मदद करती हो ना, प्लीज इस बार मेरी मदद करो। उसके बाद उस लड़की ने दरवाजे को खोला तो उसने देखा कि आकाश के पूरे चेहरे पर खून लगा हुआ था और उसका हाथ भी पूरा खून से सना हुआ था। ये देखकर उसकी हालत खराब हो गई। उस लड़की ने आकाश से कहा, यह आपने क्या किया? आपने अपने ही दोस्त का कत्ल कर दिया। आप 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 यहां से चले जाइए, आपके चक्कर में मैं भी फंस जाऊंगी, आप यहां से चले जाइए। और उसके बाद आकाश ने कहा, देखो देखो मैंने जो कुछ भी किया वो मैंने गुस्से में आकर किया, अब मेरी मदद करो। तुम तुम कह रही थी ना कि तुम तुम दोस्ती करना चाहती हो, तो मैं तुम्हारा दोस्त ही तो हूं, कम से कम मेरी मदद करो ना। जो कुछ हो गया उसे मैं बदल तो नहीं सकता, प्लीज मेरी मदद करो प्लीज। उसके बाद उस लड़की ने कहा, ठीक है, लेकिन आपको ऐसा करना नहीं चाहिए था, ये तो बहुत बड़ी मुसीबत हो गई, गलती मेरी है, मुझे आपकी लाइफ में आना ही नहीं चाहिए था। अगर मैं आपकी लाइफ में ना आती तो आपके बीच लड़ाई नहीं होती और आज ये नहीं होता। और फिर आकाश ने उस लड़की को कस के पकड़ लिया और आकाश ने कहा, तुम अपने ऊपर ब्लेम मत डालो, समझी? तुम किसी बात की कोई परवाह मत करो, तुम बस मेरी मदद करो, आकाश की लाश को ठिकाने लगा दो। हाँ, और किसी को पता नहीं है कि मैं यहां पर हूं और कोई ये भी नहीं जानता कि अभिषेक मेरे साथ है। मैंने घर पर अलग बहाना लगाया और अभिषेक ने घर पर अलग बहाना लगाया, तो उसके घर वाले यही सोचेंगे कि वो कहीं छुट्टियां बनाने के लिए गया हुआ है, तो किसी को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई शक नहीं होगा। इन्वेस्टिगेशन होगी तो पुलिस वाले अलग एंगल से पूछताछ करेंगे। हाँ।
आकाश बहुत ही ज्यादा घबराया हुआ था। वो बस ऐसे ही अड़बड़ कुछ भी बोले जा रहा था और उस लड़की को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आकाश बोल क्या रहा है। लेकिन उस लड़की को इतना तो पता था कि वो बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है। उस लड़की ने आकाश से कहा, पहले तो तुम मेरी कमर छोड़ो, पहले मेरी कमर छोड़ो तुम, एक तो तुमने मेरी कमर पकड़ ली, छोड़ो। उसके बाद आकाश ने कमर को छोड़ा और उस लड़की ने कहा, सबसे पहले तो लाश को ठिकाने लगाना पड़ेगा, वरना कुछ ना कुछ होगा ही। उसके बाद आकाश ने कहा, ठीक है, हम दोनों मिलकर लाश को ठिकाने लगा देते हैं। और उस लड़की ने कहा, चलो ठीक है, तुम एक काम करो, इस लाश को खाई में फेंक दो, यहां से थोड़ी दूरी एक खाई है, तुम यहां से घसीटते हुए लाश को ले जाओ और फेंक दो खाई में। बाकी ये जो खून है ना, ये सारा मैं साफ कर देती हूँ और पता नहीं चलेगा कि यहाँ खून गिरा है, ठीक है, किसी को कोई शक नहीं होगा। और आकाश ने उस लड़की को कस के पकड़ लिया और उस लड़की ने कहा, तुम बार बार मुझे पकड़ क्यों लेते हो, हाँ? और आकाश ने कहा, तुम मेरा इतना साथ दे रही हो, I love you so much, मैं जिंदगी भर तुम्हारे साथ रहूंगा, कभी भी तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा, बस एक बार ये मुसीबत सर से टल जाए। उस लड़की ने कहा, हाँ ठीक है, अब जल्दी से इस लाश को ठिकाने लगाओ। आकाश अपने ही दोस्त अभिषेक की लाश को लेकर पास वाली खाई में गया और उसने उस खाई में अभिषेक की लाश को फेंक दिया और वो घर पर वापस आ गया। तब तक उसने देखा कि उस लड़की ने खून को अच्छी तरह से साफ कर दिया था और पता भी नहीं चल रहा था कि उस जमीन पर खून गिरा है। और सारे सबूतों को मिटाने के बाद आकाश और वो लड़की दोनों उस घर में चले गए। उसके बाद आकाश ने कहा, सारे सबूत मिटा दिए, अब किसी को कुछ पता नहीं चलेगा ना? और उस लड़की ने कहा, पता तो नहीं चलना चाहिए, लेकिन अभी भी मुझे यकीन नहीं हो रहा कि तुमने ये सब कर दिया, क्या जरूरत थी ये सब करने की? और फिर आकाश ने कहा, तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? मैंने जो कुछ भी किया तुम्हारे लिए किया, समझी? मैं तुमसे प्यार करने लगा हूं और मैं तुमसे बहुत प्यार करने लगा हूं, तुम्हें पता भी नहीं कितना ज्यादा प्यार, समझी तुम? मैंने बहुत लड़कियां देखी, खूबसूरत से खूबसूरत, लेकिन तुम्हारे आगे सब बेकार है। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं। और फिर उस लड़की ने कहा, हाँ हाँ मैं जानती हूँ तुम लड़कों के प्यार कैसे होते हैं, तुम लड़कों के प्यार सिर्फ जिस्मानी होते हैं, अगर सच में प्यार करते हो तो शादी करके दिखाओ, फिर मैं मानूंगी। तो और उसके बाद आकाश ने कहा, हाँ तो कब करनी है शादी? अभी चलो, जहां शादी हो रही है वहीं चलो, तुम्हारे साथ मैं अभी शादी करने के लिए तैयार हूं। और उस लड़की ने कहा, अच्छा ऐसी बात है, तो ये लो, ये मेरे हाथ में सिंदूर है, ये लो, मेरी मांग में भर दो और हम दोनों की शादी हो जाएगी। ऊपर वाले को दिल से मानकर इस मांग को भर दो और हम दोनों की शादी हो जाएगी तो अच्छा रहेगा। मैं भी तुम्हें पहले दिन से पसंद करती थी, लेकिन आज तुमने क्या कर दिया। जैसे ही ये बात आकाश ने सुनी तो वो उस लड़की के पास आया और उसने वो जो मांग थी वो भर दी और उसने उस लड़की को किस कर दिया। किस करते ही आकाश जैसे अपने शरीर पर से काबू खो दिया और वो उस लड़की के और भी ज्यादा करीब जाने लगा। लेकिन उस लड़की ने आकाश को जरा सा भी नहीं रोका। वो उसे कमरे में ले गई और वो दोनों वहीं पर फिजिकल होने लगे। फिजिकल होने के बाद आकाश को ऐसा लग रहा था जैसे उसने दुनिया जीत ली, क्योंकि फाइनली जिससे वो प्यार करता था उससे उसने शादी की। वो दोनों बिना कपड़ों के एक ही बेड पर थे और आकाश ने कहा, अब लग रहा है कि मेरा सपना जैसे पूरा हो गया। जब से मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो मैं यही सोचता था कि कब हमारी शादी होगी और कब हम एक होंगे, लेकिन आज रात हम एक हो गए। उस लड़की ने कहा, अब तो जो तुम चाहते थे वो हो गया ना, अब तो मैं तुम्हारी हो गई ना, अब खुशी खुशी रहो, समझे तुम? तुम्हारे चक्कर में आज मैंने पूजा भी नहीं करी, कल मुझे पूजा करनी पड़ेगी। और आकाश ने हंसते हुए कहा, हाँ तुम किसी बात की कोई परवाह मत करो, कल आराम से पूजा कर लेना। उसके बाद वो दोनों रात भर फिजिकल होते रहे और दिन भर भी वो सिर्फ फिजिकल ही हुए, वो कमरे से बाहर निकले ही नहीं। जब रात हो गई और पूजा करने का समय आया तब वो लड़की बाहर निकली। आकाश उसे जाने ही नहीं दे रहा था। जैसे तैसे उस लड़की ने अपना हाथ छुड़वाया और वो बाहर निकली। उसने फिर से पूजा की सारी तैयारियां करी और उसने सारी तैयारियां करने के बाद आकाश से कहा, सुनो जी, अब तुम भी तैयार हो जाओ, तुम भी पूजा में साथ बैठो। और आकाश ने कहा, क्या क्या कहा तुमने? सुनो जी, बहुत अच्छा लग रहा है सुनने में, मैं अभी तैयार हो जाता हूं। उसके बाद आकाश भी तैयार हो गया और वो दोनों पूजा में बैठ गए। उस लड़की ने कहा, चलो अब हाथ जोड़कर बैठ जाओ और जब तक मैं ना बोलूं तब तक आंखें मत खोलना, समझे तुम? क्योंकि इस पूजा में आंखें नहीं खोलते, आंखें बंद करके रखते हैं। आकाश जो था वो उस लड़की के प्यार में पूरी तरह से पागल हो चुका था और वो जैसा वो लड़की कह रही थी वैसा ही कर रहा था। उसने अपने हाथ जोड़े और आंखें बंद करके बस प्रार्थना करने लगा। आंखें बंद किए हुए तकरीबन दस मिनट ऐसे ही बीत गए और आकाश ने कहा, क्या मैं आंखें खोल सकता हूं? और उस लड़की ने कहा, बिल्कुल भी नहीं, अभी आंखें मत खोलना, अभी बस मैं बोलने ही वाली हूं आंखें खोलने के लिए, जैसे ही मैं बोलूं वैसे ही आंखें खोल देना। उसके बाद आकाश ने कहा, ठीक है। आकाश ने अपनी आंखें बंद रखी और उसके बाद उस लड़की ने कहा, चलो अब अपनी आंखें खोलूं। जैसे ही लड़की ने यह बात बोली तब आकाश ने अपनी आंखें खोली, लेकिन आंखें खोलते ही उसकी आंखों के सामने जो नजारा था वो बहुत ही ज्यादा भयानक और डरावना था। उस नजारे को देखने के बाद आकाश जैसे एक पत्थर का बुत बन गया और उसने देखा कि अभिषेक की कटे हुए लाश के टुकड़े उसके सामने पड़े हुए थे और अभिषेक का जो कटा हुआ सर था उसके ऊपर मोमबत्ती रखी हुई थी और वो मोमबत्ती जल रही थी। और वो दोनों किसी घर में नहीं थे, बल्कि एक सुनसान जंगल के कोने में थे। ये सब देखने के बाद आकाश ने अपने शरीर से पूरा कंट्रोल जो था वो खो दिया। वो कुछ भी कर नहीं पा रहा था, ना ही अपने हाथ हिला पा रहा था, ना ही पैर। बस वो बुत बनकर अपने दोस्त अभिषेक की लाश को देख रहा था। अपनी दोस्त की लाश के कटे हुए टुकड़ों को देखकर उसके दिमाग पर क्या बीत रही थी कोई आम इंसान समझ नहीं सकता। जैसे तैसे पूरी ताकत लगाकर जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखने की कोशिश करी तो उसने देखा कि उसने जिससे शादी करी, जिससे इतना प्यार किया और जिसके साथ उसने इतने टाइम तक शारीरिक संबंध बनाया, वो कोई खूबसूरत लड़की नहीं बल्कि एक चुड़ैल थी जो दिखने में बहुत ही ज्यादा भयानक थी। और जैसे ही आकाश ने उस चुड़ैल को देखा तो उस चुड़ैल ने एक बड़े से चाकू से सीधा आकाश की आंख पर वार किया और उस चाकू को आंख के आर पार कर दिया। आकाश को पता भी नहीं चला और उसकी मौत हो गई। उसके कुछ देर बाद उस औरत ने कुछ मंत्र पढ़े और उस चाकू को वापस निकाला और चाकू निकालने के बाद उसने आकाश का सर भी काट कर अलग कर दिया और उसने दोनों लाशों के शरीर के सारे खून को निचोड़ कर पी लिया। और उसके बाद जब उन दोनों के शरीर में एक बूंद खून नहीं बचा तो उन सारे शरीर के टुकड़ों को इकट्ठा कर वो उन टुकड़ों को खाई में फेंक कर आ गई। उसके बाद उस औरत ने बोला,
बेचारे बेवकूफ, जिस्म की आग इनसे क्या क्या करवा देती है। आजकल के जवान लड़के समझ नहीं पाए कि मुझे तो सिर्फ इनकी बलि चाहिए थी। मैं इन दोनों में से किसी को मारना नहीं चाहती थी, इसलिए मैंने दोनों को आपस में ही लड़ा दिया ताकि ये दोनों एक दूसरे को मारे और दोनों में से एक तो मर ही जाए। और ऐसा ही हुआ, ये दोनों आपस में लड़े और दोनों में से एक मर गया।
जो मरा उसका खून का इस्तेमाल करके मैंने अपनी पूजा पूरी करी और पूजा की एक शर्त थी कि मुझे अपने पति की बलि चढ़ानी थी, इसलिए दूसरे के साथ मैंने शादी करी और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाया। और जब वो और मैं पति पत्नी बन गए तब मैंने उसकी बलि चढ़ा दी। अब मेरी ताकतें और भी ज्यादा बढ़ गई।
कहते हैं कि आज भी वो यक्षिणी उसी जंगल में रहती है और अपनी ताकत को बढ़ाने की भूख में वो इतनी ज्यादा अंधी हो चुकी है कि वो अगले शिकार का इंतजार कर रही है। तो आप मुझे बताइए, क्या आप उस जंगल में जाना चाहेंगे और उस यक्षिणी के साथ कुछ कीमती समय बिताना चाहेंगे? अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद रोहन जॉब की तलाश में शहर आया हुआ था। उसका सपना था कि वो एक बहुत बड़ी कंपनी में जॉब करे और कामयाबी हासिल करे ताकि वो अपनी जो गरीबी है उसे दूर कर सके। शुरुआती दिनों में उसे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा था। सबसे पहले तो उसे एक जगह चाहिए थी जहां पर वो रह सके। उसके पास पैसे बहुत ही ज़्यादा कम थे, जिसकी वजह से उसे काफ़ी सोच समझकर पैसा खर्च करना पड़ता था। वो कुछ भी खर्च करने से पहले दस बार सोचता था। वो जितने भी किराए के कमरे और किराए के घर देखता था, वो सारे घर उसके बजट के बाहर जाते थे, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा परेशान था और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे अपने बजट में कमरा या फिर घर कहाँ मिलेगा। रहने की जगह ढूंढते ढूंढते अंधेरा हो गया और जैसे जैसे अंधेरा बढ़ रहा था वैसे वैसे रोहन की जो टेंशन थी वो भी बढ़ती जा रही थी। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो इतनी रात में अंधेरे में कैसे कहाँ पर रहेगा। वो बहुत ही ज़्यादा परेशान था। तभी एक घर के सामने से गुजरते हुए उसने देखा कि एक लड़की एक बहुत ही महंगी कार में अपने घर के अंदर एंटर कर रही थी। तभी उसकी कार से एक पर्स जो था वो नीचे गिर गया और गाड़ी जो थी वो घर के अंदर चली गई। जब ये सब रोहन ने देखा तब उसने इंसानियत का परिचय देते हुए उस बटवे की तरफ कदम बढ़ाए और उसने वो बटवा उठाया।
उसके बाद वो सीधा घर के अंदर एंटर कर गया, जहां पर एक सिक्योरिटी गार्ड था और उस सिक्योरिटी गार्ड ने पूछा, हाँ भाई क्या काम है, कहाँ अंदर घुसे चले आ रहा है? जिसके जवाब में रोहन ने कहा, अरे वो मैं भी बाहर से गुजर रहा था तो यहाँ पर एक कार आई और कार में एक मैडम बैठी हुई थी, उनका ये पर्स जो है वो ज़मीन पर गिर गया, मैं वही लौटाने आया हूँ। जब ये बात गार्ड ने सुनी तब गार्ड ने कहा, अच्छा रुको मैं मैडम को बुलाता हूँ। मैम, मैम, ये आपका पर्स आपने बाहर गिरा दिया था। और जब उस लड़की ने ये बात सुनी तब उसने अपनी कार को रोका और वो गार्ड के पास आई और उस लड़की ने कहा, अच्छा अरे ये तो मेरा पर्स है, अरे आपको कहाँ मिला? और उस गार्ड ने कहा, ये लड़का लेकर आया है, इसे बाहर मिला है। उसके बाद उस लड़की ने उस लड़के को यानी कि रोहन को ऊपर से नीचे तक देखा। उस लड़की ने कहा, thank you so much, मेरे बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थे इस पर्स में, अगर तुम मुझे लौटाते नहीं तो मैं काफ़ी प्रॉब्लम में फंस जाती। वैसे तुम्हारा नाम क्या है? और रोहन ने अपना नाम बताया और उसके बाद उस लड़की ने पूछा, अच्छा तो तुम यहाँ मतलब क्या करने के लिए आए हो, मतलब लग तो नहीं रहा कि तुम मतलब यहाँ कहीं रहते हो आसपास। जिसके जवाब में रोहन ने कहा, एक्चुअली वो मैं ना नौकरी की तलाश में आया हुआ हूँ, मेरी पढ़ाई अभी हाल ही में पूरी हुई है और घर के हालात कुछ ठीक नहीं है, मुझे नौकरी चाहिए तो मैं बस शहर में नौकरी ढूंढ रहा हूँ और रहने की जगह ढूंढ रहा हूँ, लेकिन जितनी भी रहने की जगहें मैंने देखी वो सब मेरे बजट के बाहर थी, इसलिए मैं कोई भी रहने की जगह अफोर्ड नहीं कर पाया और मैं अभी बस बेघर घूम रहा हूँ। जब ये बात उस लड़की ने सुनी तब उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगा और उसने कहा, अच्छा तो तुम एक काम क्यों नहीं करते, जब तक तुम्हें जॉब नहीं मिल जाती, जब तक तुम स्टेबल नहीं हो जाते, तुम हमारे घर में क्यों नहीं रहते? जब ये बात रोहन ने सुनी तब उसने कहा, नहीं नहीं, आप ये कैसी बात कह रही हैं, मतलब मैं आपके साथ कैसे रह सकता हूँ, आपका पूछने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन मैं आपके साथ नहीं रह सकता। और उस लड़की ने कहा, क्यों नहीं रह सकते, हमारे में क्या कांटे लगे हुए हैं? हम्म, ये इतना बड़ा घर है, तुम्हें रहने में कोई परेशानी नहीं होगी, चिंता मत करो तुम। जब तुम्हारी जॉब लग जाए, जब तुम अच्छे से फाइनेंशियली स्टेबल हो जाओ, तब तुम्हारा मन करे तो तुम चले जाना, मैं कौन सा तुम्हें बांध कर रख रही हूँ, लेकिन तब तक तो यहाँ पर रह लो ना, जब तक तुम्हें जॉब नहीं मिल जाती। और उसके बाद रोहन ने बाहर का नज़ारा देखा तो अंधेरा बहुत ही ज़्यादा हो गया था। रोहन भी बहुत ही ज़्यादा परेशान था और उसने आखिर में जैसे तैसे हाँ कर दी। उस लड़की ने कहा, तो चलो मैं तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखा दूँ। और उसके बाद वो जो लड़की थी वो रोहन को अपने साथ घर में ले गई।
उस लड़की ने कहा, तो ये देखो, ये मेरा घर है, काफ़ी मेहनत से बनाया है मैंने, काफ़ी साल लग गए मुझे ये घर बनाने में। मैं तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखा देती हूँ। और उसके बाद वो लड़की रोहन को एक कमरे के पास ले गई और उस लड़की ने कहा, ये लो, ये है तुम्हारा कमरा, तुम इसी में रहोगे, जब तक तुम्हारा मन करे तब तक तुम रहो, तुम्हें किसी भी चीज़ की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसके बाद रोहन ने कहा, आपका घर तो मतलब एकदम महल जैसा है, कितना ज़्यादा खूबसूरत है, देखकर एकदम आंखें जो है वो एकदम चौंधिया सी गई हैं। और जब ये बात उस लड़की ने सुनी तब उसने कहा, हाँ हाँ तुम बहुत अच्छे लड़की हो, तुम मेरा पर्स लौटाने के लिए आए, वरना कोई और होता तो पर्स में पैसे देखकर उसकी नीयत बिगड़ जाती। खैर कोई बात नहीं, अब तुम जाओ आराम वगैरह करो और थोड़ी देर में हमारा शेफ़ जो है वो खाना बना लेगा, ठीक है? और खाना जैसे ही रेडी हो जाएगा शेफ़ जो है वो तुम्हें बुलाने के लिए आ जाएगा, तब तक तुम अंदर आराम करो और नहा धो लो। उसके बाद रोहन ने कहा, ठीक है, thank you so much, मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा कि आपने मुझे अपने इस बड़े से महल में रहने दिया। और उस लड़की ने कहा, हाँ हाँ बस ठीक है, अब जाओ आराम करो। रोहन जो था वो उस कमरे में एंटर हुआ तो कमरा देखकर उसका मुंह खुला का खुला रह गया। कमरा बहुत ही ज़्यादा आलीशान था, ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी सेवन स्टार होटल में आ गया है। और उसने अपने कपड़े वगैरह उतारे और वो बाथरूम में नहाने के लिए चला गया। जब वो नहाकर बाहर आया तो उसे सब कुछ सपने की तरह लग रहा था। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि अभी थोड़ी देर पहले उसे रात गुजारने के लिए कोई ढंग की जगह तक नहीं मिल रही थी, अब वो इस महल में खड़ा हुआ है। हर चीज़ उसे सपने की तरह लग रही थी। तभी थोड़ी देर बाद वहां पर कमरे के बाहर किसी ने नॉक किया और रोहन ने दरवाज़ा खोला तो बाहर शेफ खड़ा था। शेफ ने कहा, सर खाना रेडी है, आप आकर खा लीजिए। उसके बाद रोहन जो था उसने हाँ में सर हिलाया और वो डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ा। वहाँ पर उसने देखा कि वो लड़की और उसके साथ एक और लड़की बैठी हुई थी। लड़की ने पूछा, गरिमा ये कौन है? और गरिमा ने जवाब दिया, दीदी ये रोहन है, अभी मुझे थोड़ी देर पहले बाहर मिले, इसलिए मैंने घर में ले आई। जैसे ये बात गरिमा की बड़ी बहन ने सुनी तब उन्होंने कहा, क्या तुम एक अनजान आदमी को घर में ले आई, क्यों? जिसके जवाब में गरिमा ने कहा, अरे आप पहले मेरी पूरी बात सुनिए। एक्चुअली मैं कार में बैठी हुई थी और कुछ सामान निकाल रही थी। सामान निकालते निकालते मेरा जो पर्स था ना वो बाहर गिर गया और मुझे पता नहीं चला, कार जो है वो घर के अंदर आ गई। लेकिन ये देखिए कितने ज़्यादा ईमानदार हैं, ये आए और इन्होंने पर्स उठाया और मुझे दिया, वरना कोई और होता तो पर्स में पैसे देखकर सारे पैसे लेकर चला जाता, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया, जो साफ साफ सबूत है कि ये दिल के बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। उसके बाद मैंने इनसे पूछा कि आखिर ये क्या कर रहे हैं, तो इन्होंने बताया कि इन्हें जॉब की तलाश है और इनके पास पैसे भी नहीं हैं, जिसके कारण ये कोई रहने की जगह अफोर्ड नहीं कर पा रहे। इसलिए मैंने सोचा तब तक इसलिए मैंने सोचा जब तक इन्हें जॉब नहीं मिल जाती तब तक ये हमारे साथ रह लेंगे, दिल के अच्छे हैं ना। और गरिमा की जो बड़ी बहन थी उसने कहा ठीक है, अगर तुझे लगता है तो कोई बात नहीं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और गरिमा ने कहा आइए आप बैठ क्यों नहीं रहे, अब आइए बैठिए खाइए। और उसके बाद रोहन ने कहा हाँ मैं कैसे खाऊं, आप इतने बड़े लोग हैं, आपके सामने बैठने की हिम्मत नहीं हो रही है। और उसके बाद गरिमा ने कहा अरे हम भी इंसान हैं, हमारे भी दो पैर हैं, हमारे भी दो हाथ हैं, आप तो ऐसा कह रहे हैं जैसे हम कोई एलियन हैं, आप हमारे साथ नहीं बैठ सकते, आप बैठिए, शर्माइए मत। और उसके बाद रोहन जो था वो कुर्सी पर बैठ गया और खाना खाने लगा। खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। और उसके बाद गरिमा ने कहा ये मेरी बड़ी बहन है, इनका नाम रेखा है और हम दोनों बचपन से ही साथ में हैं। हमारी मॉम बचपन में ही गुजर गई थी और कुछ सालों पहले हमारे डैड हार्ट पेशेंट बन गए थे और उन्हें हार्ट अटैक आ गया था, जिसके कारण उनकी भी डेथ हो गई। तब से उनका दिया वो जो बिज़नेस है वो हम दोनों ही बहनें चला रही हैं। और उसके बाद रोहन ने कहा मैं आपसे एक बात कहूँ, क्या आप बुरा तो नहीं मानेंगी? जिसके जवाब में गरिमा ने कहा, और फिर गरिमा ने कहा अरे बुरा क्यों मानेंगे, आप कोई ऐसी बात बोल ही नहीं सकते, बोलिए बोलिए। और रोहन ने कहा आप शादी क्यों नहीं कर लेती, मतलब आप दोनों बहनें शादी कर लीजिए, आपकी उम्र है, आप इतनी खूबसूरत हैं, अमीर हैं, आपको तो आसानी से कोई भी लड़का हाँ कह देगा। और रेखा और गरिमा हंसने लगी। उन दोनों ने हंसते हुए कहा अरे शादी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई अच्छा लड़का भी मिलना चाहिए ना, हमारे लेवल का, दिल का अच्छा हो, हमारा ख्याल रख सके, ऐसा कोई लड़का मिले तब शादी करे ना। और हमें कोई इतनी जल्दी नहीं है, क्योंकि हमारा जो बिज़नेस है वो अभी हमें बहुत आगे तक ले जाना है। और उसके बाद रोहन और वो दोनों बहनें आपस में बात करती रहीं और एक साथ उन्होंने खाना ख़त्म किया। उसके बाद वो तीनों अपने अपने कमरे में चली गई और रोहन भी अपने कमरे में चला गया।
सोते वक्त रोहन जो था वो गरिमा के बारे में ही सोच रहा था, क्योंकि गरिमा बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी और साथ ही साथ उसका जो बात करने का तरीका था वो भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा था, जिसके कारण रोहन को गरिमा बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही थी। वो पूरी रात लगभग गरिमा के बारे में ही सोचता रहा, गरिमा कैसे हंसती है, कैसे बात करती है और और भी कई सारी चीज़ें जो आप समझ ही सकते हैं। और उसके बाद जब वह सुबह रेडी हो रहा था तब गरिमा ने कहा, क्या हुआ, कहीं जा रहे हैं आप, कोई इंटरव्यू वगैरह? उसके बाद रोहन ने कहा, हाँ वो अब घर बैठे तो जॉब मिलेगी नहीं, जा रहा हूँ कंपनीज में अपना रिज्यूम्स दूंगा, कहीं ना कहीं हाथ पैर चलाऊंगा, हो सकता है कहीं ना कहीं जॉब मिल जाए। और उसके बाद गरिमा ने कहा, आप सबसे पहले आप मुझे अपना रिज्यूम दिखाइए। और उसके बाद रोहन ने अपना रिज्यूम दिखाया। गरिमा ने जब रिज्यूम देखा तब उसने कहा, अरे वाह, क्या बात है, मुझे आपका रिज्यूम बहुत पसंद आया। आप ऐसा क्यों नहीं करते कि आप हमारी कंपनी में जॉब करें? अब माना आपका सपना जो वो है बड़ी कंपनी में जॉब करने का, लेकिन हमारी कंपनी भी बस है छोटी मोटी, बस दस हज़ार करोड़ की है लगभग। अगर आपको प्रॉब्लम ना हो तो आप उसमें जॉब कर सकते हैं, आपका पैकेज भी मैं काफ़ी अच्छा खासा लगवा दूंगी। जब ये बात रोहन ने सुनी तब मानो उसको हार्ट अटैक से आ गया। उसने कहा, क्या इतनी बड़ी कंपनी, आप कह रही है कि मतलब आप आप ऐसे मजाक मत करिए करिए, मेरे को तो अभी हार्ट अटैक आ गया दस हज़ार करोड़ सुनकर। अब देखिए मेरी ज़बान भी लड़खड़ा रही है। और ये सुनकर गरिमा हंसने लगी और गरिमा ने कहा, तो आप चलिए मेरे साथ इंटरव्यू के लिए, आप मेरी कार में बैठ जाइएगा और मैं आपको कंपनी में ले चलती हूँ। गरिमा रोहन को अपने साथ अपनी कंपनी में ले गई, जहां पर उसने काफ़ी देर तक रोहन का इंटरव्यू लिया। और इंटरव्यू लेने के बाद गरिमा ने कहा, आपने सारे सवालों के बिल्कुल सही जवाब दिए हैं और मुझे बताते हुए काफ़ी खुशी हो रही है कि अब आप हमारी कंपनी में काम करेंगे, आप सेलेक्ट हो गए हैं। और जैसे ही ये बात रोहन ने सुनी तब उसकी खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। उसने कहा, क्या सच में आपने मुझे हायर कर लिया है? और गरिमा ने हाँ में सर हिलाया। और उसके बाद जब गरिमा ने रोहन की सैलरी बताई तब रोहन की जो खुशी थी वो मानो डबल सी हो गई और वो खुशी से नाचने लगा। और उसके बाद वो उस कंपनी में जॉब करने लगा। वो रोज़ गरिमा के साथ गरिमा की कार में बैठकर आता जाता था। एक रात वह कंपनी से घर वापस आया। वह कार में बैठा हुआ था और कार जैसे ही घर के अंदर एंटर करी वैसे ही वो जो सिक्योरिटी गार्ड था वो बहुत ही ज़्यादा पागलों की तरह चिल्लाने लगा। उसकी जो हरकतें थी वो बिल्कुल एबनॉर्मल थी। वो एकदम पागल हो चुका था। उसने गाड़ी के दरवाजे पर अपना हाथ मारना शुरू कर दिया। उसने कहा, भाग जाओ यहाँ से, भाग जाओ, भाग जाओ, तुम मारे जाओगे, तुम मारे जाओगे। जब ये सारी चीजें रोहन ने देखी तब वो बहुत ही ज्यादा घबरा गया। उसने गाड़ी का दरवाजा खोला और उसके बाद उसने उस सिक्योरिटी गार्ड को संभालते हुए कहा, क्या हुआ, क्या हुआ आपको? अभी तो आप ठीक थे, हुआ क्या है आपको? और उस सिक्योरिटी गार्ड ने कहा, भाग जाओ यहां से, भाग जाओ, मारे जाओगे, मारे जाओगे। और ये कहकर वो जो सिक्योरिटी गार्ड था वो वहां से भाग गया। गरिमा जो थी वो तुरंत कार से निकली और उसने कहा, इसको क्या हो गया, अभी तक तो ठीक था। और रोहन ने कहा, हाँ अभी तक तो ठीक ही था, लेकिन पता नहीं क्या हुआ। और गरिमा ने कहा, कोई नहीं, मैं करती हूँ कुछ, ठीक है चलो तुम अंदर चलो, मैं आती हूँ अभी थोड़ी देर में। और उसके बाद गरिमा जो थी वो घर से बाहर जाने लगी। और उसके बाद गरिमा जो थी वो घर से बाहर जा रही थी, तब रोहन ने कहा, अरे आप इतनी रात को घर के बाहर क्यों जा रही हैं? जिसके जवाब में गरिमा ने कहा, अरे वो सिक्योरिटी गार्ड देखना पड़ेगा ना भागते हुए कहाँ गया है। और उसके बाद रोहन ने कहा, अरे तो आप क्यों जा रही हैं, आप लड़की हैं, समझा करिए, रात का वक्त है, माहौल खराब होता है रात के वक्त, आप यहीं रहिए, मैं जाकर देखता हूँ। और उसके बाद रोहन जो था वो काफ़ी लंबा रास्ता तय करके आगे पहुंचा तो उसने देखा वो सिक्योरिटी गार्ड एकदम भाग रहा था। रोहन ने उस सिक्योरिटी गार्ड को पकड़ा और रोहन ने कहा, अरे क्या हो गया है तुम्हें, हाँ क्या हो गया, तुम अचानक से भागी क्यों? और उस सिक्योरिटी गार्ड ने कहा, भाई साहब आप मेरी बात मानिए, आप भी भाग जाइए, उनके साथ मत रहिए, आप जो भी है मैं समझ गया हूं कि आप उनका अगला शिकार है, आप मारे जाएंगे, समझा करिए, समझा करिए, भाग जाइए यहां से। और उसके बाद रोहन ने कहा, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना, आखिर तुम्हें हुआ क्या है? कल तो तुम बिल्कुल नॉर्मल थे और जब तक गाड़ी एंटर हुई घर के अंदर तब भी तुम नॉर्मल थे। और उसके बाद उस सिक्योरिटी गार्ड ने कहा, आप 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 समझ नहीं रहे हैं, वो वो दोनों बहनें कोई आम बहनें नहीं है, वो वो यक्षिणियां है, वो नॉर्मल इंसानों का रूप लेके यहाँ रहती हैं, समझे आप? वो आप जैसे ही लड़कों की तलाश में रहती हैं, आप आप समझ नहीं रहे हैं, आप भाग जाइए, वो आपके शरीर का फायदा उठाना चाहती हैं और जिस दिन उन्होंने ये कर दिया उस दिन आपकी मौत हो जाएगी, समझिए आप। मैं इतने दिनों से इसलिए वहां पर था क्योंकि मैं मेरे को वश में कर लिया गया था, पहले पहले ये लड़की जो थी, ये ये बहुत गरीब थी, समझे? और और ये जो घर है इतना बड़ा, ये मेरे मालिक का था जो यहाँ पर रहा करते थे। और मेरे मालिक ने इस लड़की को गरीब समझकर अपने घर में आसरा दिया था, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि ये एक यक्षिणी है। और उसके बाद इस यक्षिणी ने मेरे मालिक को मार दिया और उनके बिजनेस पर और उनके घर पर कब्जा कर लिया। तुम भाग जाओ, तुम भाग जाओ, वरना तुम भी मारे जाओगे। और रोहन ने जब ये सारी बातें सुनी तब उसे लग रहा था कि शायद ये जो सिक्योरिटी गार्ड है ये पागल हो गया है और अपना मानसिक संतुलन खो चुका है। इसलिए उसने तुरंत एम्बुलेंस को कॉल किया और वहाँ पर एम्बुलेंस आई। एम्बुलेंस उस सिक्योरिटी गार्ड को अपने साथ लेकर चली गई और उसके बाद रोहन जो था वो वापस घर में आ गया। लेकिन वो सिक्योरिटी गार्ड का जो चेहरा था वो बार बार रोहन के मन में घूम रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये जो सिक्योरिटी गार्ड था थोड़ी देर पहले एकदम नॉर्मल बिहेवियर कर रहा था और अचानक से उसका ऐसे पागल हो जाना, कहीं वो जो कुछ भी कह रहा था वो सच तो नहीं था। गरिमा ने रोहन को देखा और रोहन ने कहा, अरे वो मेरे ख्याल से वो पागल हो चुका है, उसका मानसिक संतुलन पूरा खराब हो चुका है। मैंने उसे एम्बुलेंस में बैठा दिया और हॉस्पिटल भेज दिया, अब हॉस्पिटल वाले ट्रीटमेंट करेंगे। गरिमा ने कहा, क्या उसने तुम्हें क्या बताया? और उसके बाद रोहन ने कहा, अरे पता नहीं क्या अंट-संट बकवास कर रहा था यक्षिणी, और पता नहीं तुमने उसके मालिक के घर पे कब्जा कर लिया और बिजनेस पे कब्जा कर लिया, पता नहीं क्या क्या कह रहा था। खैर कोई बात नहीं, जो कुछ भी हुआ, मुझे बहुत भूख लगी है तो खाना तैयार है? और उसके बाद गरिमा ने कहा, हाँ शेफ खाना बना रहे हैं। और रेखा भी जो थी वो वहाँ पर आई और रेखा ने कहा, और बताओ कैसा गया ऑफिस में दिन, मज़ा आ रहा है काम करने में? रोहन ने कहा, जी बिल्कुल, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है, एकदम सब कुछ सपने की तरह लग रहा है, जैसे मैंने सपने देखे थे बड़े बड़े, एकदम वैसा ही। और रेखा जो थी वो हंसने लगी। शेफ जो था वो खाना बना रहा था, तभी खाना बनाते बनाते वो भी चिल्लाने लगा और उसके हाथ से जो खाना था वो ज़मीन पर गिर गया और पूरा जो किचन था वो गंदा हो गया। ये सब देखकर गरिमा, रेखा और रोहन तीनों ही उस शेफ के पास भागे और वो जो शेफ था वो बहुत ही ज़्यादा घबराया हुआ था। उसने रोहन की तरफ देखा और वो चिल्लाने लगा, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो यहाँ से, मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। रोहन ने उस शेफ को पकड़ने की बहुत कोशिश करी, लेकिन वो जो शेफ था वो वहां से भागना चाहता था। लेकिन गरिमा ने तभी उस शेफ का हाथ पकड़ लिया और उसने उस शेफ की आंखों में देखा और जैसे ही गरिमा ने उस शेफ की आंखों में देखा, वो जो शेफ था वो एकदम शांत हो गया और एकदम नॉर्मल बिहेवियर करने लगा। उसने कहा, सॉरी सॉरी मैं खाना खराब हो गया, मुझे माफ़ कर देना। और रोहन ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहा था उसको। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये हो क्या रहा है। पहले वो सिक्योरिटी गार्ड, अब ये शेफ, और ये सब चीज़ें बहुत अजीब थी। उसके बाद उस शेफ ने खाना बनाया, उन तीनों ने खाना खाया। रोहन जो था वो सारी बातें सोच रहा था जो सिक्योरिटी गार्ड ने कही थी, और साथ में वो जो शेफ ने किया था वो भी सोच रहा था कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। एक आदमी तो अपना मानसिक संतुलन खो सकता है, लेकिन दूसरा भी, और दोनों ही एक ही बात कह रहे थे। ये सारी बातें रोहन सोच रहा था। तभी गरिमा ने कहा, क्या हुआ, तुम क्या सोच रहे हो? जिसके जवाब में रोहन ने कहा, नहीं कुछ नहीं, वो कल जाके क्या क्या काम खत्म करना है वही सोच रहा हूँ। और गरिमा ने कहा, अरे तुम पागल हो क्या, ऑफिस का काम ऑफिस में छोड़कर आया करो, समझे तुम? उसे सर पे ढोने की ज़रूरत नहीं है। जैसे घर की जो परेशानियां और स्ट्रेस जो है वो घर पे छोड़कर ऑफिस जाना चाहिए, वैसे ही ऑफिस की जो परेशानियां हैं उन्हें ऑफिस में छोड़कर घर आना चाहिए, समझे तुम? अब खाना ख़त्म करो। और उसके बाद उन तीनों ने खाना ख़त्म किया और अपने अपने कमरे में चले गए। लेकिन रोहन जो था वो सोने की तो कोशिश कर रहा था, लेकिन सो नहीं पा रहा था। वो सिर्फ आंखें बंद करके लेटा हुआ था। तभी रात के तकरीबन दो बजे उसे ऐसा लगा जैसे उसके कमरे में कोई आया है, और रोहन जो था उसने अपनी आंखें खोल ली। रोहन को कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसलिए उसने रूम्स की सारी लाइट्स जो थी वो ऑन कर दी। लेकिन उसने कुछ ऐसा देखा जिसे देखने के बाद उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई और उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। उसने देखा कि गरिमा की बड़ी बहन रेखा रोहन के कमरे में थी और उसने अपने शरीर पर कोई भी कपड़ा नहीं पहना हुआ था। ये देखकर रोहन की जो आंखें थी वो फटी की फटी रह गई और रोहन ने कहा, आप यहाँ पर और इस हालत में? तभी रेखा ने रोहन की आंखों में देखा और जैसे ही उसने रोहन की आंखों में देखा तो रोहन एकदम नशे में आ गया, जैसे रेखा ने उसे अपने कब्जे में कर लिया था। उसके बाद रेखा रोहन के सारे कपड़े उतारने लगी और रोहन चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहा था। वो एकदम नशे की हालत में हो गया था, जैसे उसके ऊपर किसी ने कुछ कर दिया हो। रेखा अपनी मनमर्जी कर रही थी और रोहन जो था वो एकदम नशे में पड़ा हुआ था। जब सुबह रोहन की आंख खुली तब उसने देखा कि उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था और वो एकदम बहुत कमजोर महसूस कर रहा था, जैसे पूरी रात उसकी ताकत को किसी ने निचोड़ लिया हो। जब वह अपने कपड़े पहनकर कमरे से बाहर पहुंचा तब उसने देखा कि जो रेखा थी वो कंपनी के लिए निकल रही थी और रोहन को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो क्या बोले, कैसे बोले। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसने जो कुछ भी रात को देखा और महसूस किया वो सब एक सपना था। लेकिन वो एक बात से परेशान था कि आखिर ये सब अगर एक सपना था तो उसके जो कपड़े थे वो सुबह उतरे हुए कैसे थे। ये जो बात थी वो रोहन को समझ नहीं आ रही थी, लेकिन उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो रेखा से इस बारे में बात कर सके। इसलिए उसने इस चीज़ को एक सपना समझकर भूल जाना ही सही समझा। और उसके बाद जैसे ही नॉर्मल दिन हुआ वैसे ही वो अपने कंपनी के लिए निकल गया। लेकिन उस दिन वो बिल्कुल भी काम नहीं कर पाया। जो कुछ भी उसने रात में सपने में देखा था वही सब उसके दिमाग में चल रहा था और कहीं ना कहीं उसे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा था ये सब। वो घर वापस आया शाम को और उसके बाद नॉर्मली जैसे ही वो रोज़ खाना खाते थे तीनों मिलकर, वैसे ही उन तीनों ने खाना खाया और हर कोई अपने अपने कमरे में चला गया। रोहन भी अपने कमरे में चला गया, लेकिन उसने एक फैसला किया था कि वो रात भर सोएगा नहीं, बस वो जागता रहेगा। इसलिए वो सिर्फ लेटा रहा और उसने आंखें बंद रखी। वो ये देखना चाहता था कि कहीं जो कुछ भी रात में हुआ जिसे वो सपना समझ रहा है, कहीं वो सच तो नहीं, क्योंकि वो जागता रहा लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। इसलिए जब सुबह हुई तब वह समझ गया कि जो कुछ भी पिछली रात हुआ था वो सब एक सपना था। इसलिए वो इस बात को भूल गया और वो रेडी होकर ऑफिस के लिए निकल गया। उसने ऑफिस में पूरा दिन काम किया और काम करने के बाद वह वापस घर आया। जब वह घर आया तो वही नॉर्मल जो नॉर्मल जो साइकिल रिपीट होती थी वो होती रही। लेकिन एक रात वो जब सो रहा था तभी अचानक से उसे फिर से महसूस हुआ कि उसके कमरे में कोई आया है और उसने फिर से रूम्स की सारी लाइट ऑन कर ली और उसने इस बार जो देखा उसे देखकर उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हुआ। उसने देखा कि इस बार गरिमा जो थी वो उसके कमरे में थी और उसने अपने शरीर पर कोई भी कपड़ा नहीं पहना हुआ था। ये सब देखकर रोहन से रहा नहीं गया। वो भी गरिमा को बहुत चाहता था, इसलिए रोहन गरिमा की तरफ बढ़ा और गरिमा ने कहा, तो क्या तुम्हें समझ आ गया, ये सब कोई सपना नहीं था। और रोहन जो था उसने कहा, बातें मत करो, जो करना है वो करो। और उसके बाद गरिमा जो थी वो रोहन के शरीर का फायदा उठाने लगी। तभी अचानक से रूम्स की जो लाइट्स थी वो ऑन हो गई और गरिमा और रोहन ने देखा कि वहां पर रेखा भी आ चुकी थी। रेखा को वहां पर देखकर रोहन थोड़ा सा घबरा गया और तभी रेखा के चेहरे पर एक मुस्कुराहट आ गई और उसने भी अपने कपड़े उतारना शुरू कर दिया। गरिमा और रेखा दोनों ही रोहन के शरीर का यूज करने लगी और रोहन को बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था, लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि उसके साथ क्या होने वाला है। वो दोनों रोहन के शरीर का इतना ज़्यादा यूज़ कर रही थी जिसकी वजह से धीरे धीरे करके रोहन का जो शरीर था वो कमज़ोर हो रहा था और रोहन को मज़ा तो आ रहा था लेकिन उसे कमज़ोरी भी महसूस हो रही थी। लेकिन गरिमा और रेखा रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। उनके अंदर की जो काम वासना थी वो और भी ज़्यादा बढ़ रही थी और ये सब देखकर रोहन को एक बार के लिए डर लगने लगा। लेकिन रेखा और गरिमा रुकी नहीं, वो रोहन के शरीर का फायदा उठाती रही। ये सब करते हुए गरिमा और रेखा अपने असली रूप में आ गई और उनका जो असली रूप था वो और भी ज़्यादा सुंदर था, क्योंकि उन्होंने पूरे सोने के जो आभूषण थे वो पहने हुए थे। ऊपर से नीचे तक कोई भी ऐसा शरीर नहीं था जहां पर कोई सोने का आभूषण ना हो। और ये सब देखकर रोहन को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहा था और उसे मज़ा भी बहुत ज़्यादा आ रहा था। तभी कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में रोहन ने सपने में भी नहीं सोचा था। वो दोनों काम वासना के चक्कर में इतनी ज़्यादा अंधी हो गई कि वो एकदम जानवर की तरह बन गई। उन्होंने अपने नाखूनों से रोहन को खरोचना शुरू कर दिया और ये सब बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक था। धीरे धीरे वो दोनों बहनें रोहन को काटने लगी और जब रोहन ने ये महसूस किया कि उसकी जान खतरे में है तब उसने वहां से भागने की कोशिश करी, लेकिन उन दोनों बहनों ने रोहन के शरीर के कई टुकड़े कर दिए क्योंकि रोहन को उनकी हकीकत का पता चल गया था। और मरते मरते रोहन को समझ आया कि वो सिक्योरिटी गार्ड क्यों रोहन को वहां से भाग जाने के लिए कह रहा था और वो शेफ वहां से भागने की कोशिश क्यों कर रहा था, क्योंकि उन दोनों बहनों ने जो कि यक्षिनियां थी उन दोनों ने सिक्योरिटी गार्ड और शेफ को अपने वश में कर रखा था और जब भी उनका वशीकरण टूटता था तो वो दोनों वहां से भागने की कोशिश करते थे, लेकिन उससे पहले ही वो दोनों बहनें उन्हें फिर से वश में कर लेती थी। लेकिन उस रात वो सिक्योरिटी गार्ड जब वशीकरण से बाहर आया तब तब वह गरिमा से दूर भाग गया, जिसकी वजह से गरिमा उसे अपने वश में वापस नहीं कर पाई। लेकिन वो जो शेफ था वो गरिमा और रेखा के सामने था और इसलिए उन दोनों ने उस शेफ को वापस से अपने वश में कर लिया। लेकिन ये सब चीज़ें समझने के लिए बहुत ही ज़्यादा देर हो चुकी थी।
क्योंकि रोहन को गरिमा और रेखा की सच्चाई भी पता चल गई थी और गरिमा और रेखा की जो ज़रूरतें थी वो रोहन से पूरी हो चुकी थी, इसलिए उन दोनों ने मिलकर रोहन को काफ़ी दर्दनाक मौत दी और रोहन की चीख से वो जो घर था वो गूंज पड़ा। आजकल हर कोई अपनी भागदौड़ भरी जिंदगी से कुछ दिनों की छुट्टियां लेकर किसी सुंदर सी जगह पर घूमने के लिए जाना चाहता है, खासकर किसी सुंदर से जंगल में जहां प्रकृति की गोद में वो कुछ समय बिता पाए और अपने मन को एक बार फिर से शांत कर पाए, जो मन काम कर कर के अशांत हो चुका है। और इसी उम्मीद में सिद्धार्थ, अजय और रूही आए थे जंगल में घूमने के लिए, क्योंकि वो भी ऑफिस में काम किया करते थे। लेकिन दिन भर वही एक काम कर करके उन तीनों का मन ऊब चुका था और वो तीनों एक साथ हॉलिडे लेकर घूमने के लिए एक सुंदर से जंगल में आए थे और उन्हें बहुत ज्यादा मजा भी आ रहा था। लेकिन उन्हें एक बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उनके साथ एक ऐसी घटना घटने वाली है जो बहुत ही ज्यादा डरावनी और भयानक है। वो तीनों एक दूसरे से बात करते हुए आगे बढ़ रहे थे, तभी अचानक से सिद्धार्थ ने कहा, अरे यार रूही, हम तो बात करते करते कहाँ गए, कुछ पता चला? वो वो बाकी के लोग कहाँ गए? और जब ये बात रूही ने सुनी तब उसने कहा, अरे होंगे ना यहीं कहीं, देखो जरा। और उसके बाद अजय, रूही और सिद्धार्थ ने चारों तरफ देखा तो उन्हें नजर आया कि वो जिस टीम के साथ जंगल घूमने आए थे वो टीम उन्हें नजर ही नहीं आ रही थी। उन्होंने अपनी निगाहें अच्छे से चारों तरफ दौड़ाई और उन्हें दूर दूर तक कोई नजर नहीं आया, जिसका साफ साफ मतलब यही था कि वो उस जंगल में खो गए थे। और उसके बाद अजय ने कहा, यार सिद्धार्थ, इसलिए मैंने कहा था ज्यादा बातें मत कर, लेकिन तू बातें बहुत करता है। देख, बातें करते करते हम टीम से कब अलग हो गए हमें पता ही नहीं चला। यार अब हम उन्हें कहाँ ढूंढेंगे, इतना बड़ा जंगल है, मुझे बहुत टेंशन हो गई है। और उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, देखो चुनौती सामने आई नहीं पहले, और ये पहले ही टेंशन लेके बैठ गया। अरे तू चिंता क्यों कर रहा है? हाँ, हम कोई दूध पीते बच्चे थोड़ी है कि हम यहां पर खो जाएंगे और कभी निकल नहीं पाएंगे। अरे शांत रह, इधर उधर ढूंढते हैं ना, पक्का वो हमें मिल जाएंगे, यही कहीं होंगे। और रूही ने कहा, हाँ सिद्धार्थ बिल्कुल ठीक कह रहा है, ऐसे परेशान होकर तो कोई रास्ता नहीं निकलेगा। चलो हम तीनों एक साथ ढूंढते हैं, वो यहीं कहीं होंगे, हम जिस डायरेक्शन से आए हैं उसी डायरेक्शन में चलते हैं। और उसके बाद अजय, सिद्धार्थ ने दोनों ने हाँ में सर हिलाया और वो तीनों एक साथ जिस डायरेक्शन से आए थे उसी डायरेक्शन में वापस जाने लगे। और काफी पीछे जाने के बाद रूही ने कहा, यार हम तो यहां से नहीं आए ना? और सिद्धार्थ ने कहा, नहीं हम यहां से नहीं आए, लेकिन डायरेक्शन तो यही थी, अब अब क्या करें? उसके बाद अजय ने कहा, अब बोलो मिस्टर, अब क्या किया जाए? उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, तू अभी शांत हो जा, समझा, ज्यादा घबरा मत, तू मुझे भी टेंशन दे देगा, रुक जा, मैं अपना फोन निकालता हूं, मेरे फोन में पक्का सिग्नल्स होंगे। अब ये कोई हॉरर मूवी या फिर दीपक विश्वकर्मा की हॉरर स्टोरी तो है नहीं जो फोन्स में नेटवर्क नहीं होंगे। और ये कहकर सिद्धार्थ ने हंसते हुए अपना फोन निकाला और उसने फोन की स्क्रीन जैसे ही ऑन करी तो उसका मुंह लटक गया और उसका लटका हुआ मुंह साफ बता रहा था कि उसके फोन में सिग्नल्स नहीं है। और सिद्धार्थ ने कहा, कोई बात नहीं, बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, मेरे फोन में नेटवर्क नहीं है तो क्या हुआ? रूही तुम अपना फोन चेक करो, तुम्हारे फोन में हंड्रेड परसेंट नेटवर्क होंगे। ये कोई दीपक विश्वकर्मा की स्टोरी या फिर हॉरर मूवी। रूही ने बीच में ही टोकते हुए कहा, हाँ हाँ मुझे पता है, मैं समझ गई, बहुत हो गया, मैं चेक करती हूँ। ये कहकर रूही ने अपना फोन निकाला और उसने अपना फोन देखा स्क्रीन ऑन करके, तो उसके फोन में भी नेटवर्क्स नहीं थे। उसके बाद क्या था, रूही और सिद्धार्थ दोनों अजय की तरफ देखने लगे और अजय ने कहा, क्या मेरी तरफ मत देखो, मैं अपना फोन लेकर नहीं आया, मैं अपना फोन होटल में ही चार्ज पर लगाकर आया हूं, मेरे फोन में चार्ज नहीं था। और उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, तेरे फोन में चार्ज नहीं था, कैसे खत्म हो गया? वही रात भर रील देख रहा होगा, तेरे से तो कोई उम्मीद करना ही बेकार है। और उसके बाद अजय ने कहा, हाँ हाँ सारी कमियां तो मुझ में ही है ना, तू ही तो है एक दूध का धुला हुआ, और अब मेरे ऊपर चिल्ला रहा है, छोड़ यार, तुझसे बात ही नहीं करनी। रूही ने चिल्लाते हुए कहा, यार तुम दोनों तुम दोनों तो आपस में लड़ते ही रहते हो, मुझे तो समझ नहीं आता कि आखिर अगर तुम ऐसे ही लड़ोगे तो हम हम कैसे इस जंगल से बाहर निकलेंगे। हाँ अभी हमें लड़ने की जरूरत नहीं है, अभी हमें सोचने की जरूरत है, ठंडे दिमाग से काम लेना होगा, वरना रात हो जाएगी तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। ये बात सुनते ही अजय ने कहा, हाँ यार ये तो बिल्कुल सही बात कह रही है, क्योंकि हो सकता है रात के वक्त कोई कोई खतरनाक जानवर आ जाए और और वो हम पर हमला कर दे, कुछ भी हो सकता है। हमें सूरज ढलने से पहले कोई ना कोई रास्ता जरूर निकालना होगा। उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, ठीक है, हम एक काम करते हैं, हम अलग अलग हो जाते हैं, तुम उस डायरेक्शन में जाओ, मैं इस डायरेक्शन में, तुम इस डायरेक्शन में, ठीक है?
इससे क्या होगा, ज्यादा चांसेस होंगे हमें हेल्प मिलने की। हाँ मैं सही कह रहा हूं ना? चलो चलो निकलते हैं। और उसके बाद रूही ने कहा, सिद्धार्थ तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? और मान लो हम तीनों अलग अलग डायरेक्शन में निकल गए और वापस हम तीनों ही नहीं मिले तो क्या होगा? क्या हम अकेले इस जंगल में सरवाइव कर पाएंगे? इससे अच्छा हमें तीनों को साथ रहना चाहिए, समझे तुम? और उसके बाद अजय ने कहा, तुझसे ज्यादा दिमाग तो रूही में है। खैर यार क्या बोले तुझसे। उसके बाद सिद्धार्थ और अजय में फिर से कहा सुनी शुरू हो गई और रूही ने दोनों को शांत किया और वो तीनों एक साथ फिर से अपनी उस टीम को खोजने के लिए निकल गए। धीरे धीरे समय बीतने लगा और दिन भी ढलने लगा। दिन ढलने के साथ साथ अंधेरा भी हो रहा था और वो बढ़ता हुआ अंधेरा सिद्धार्थ, रूही और अजय तीनों की टेंशन को बढ़ा रहा था। तीनों बहुत ही ज्यादा घबराए हुए थे। तीनों यही सोच रहे थे कि आखिर अगर अंधेरा हो गया तो वो तीनों क्या करेंगे। सिद्धार्थ ने कहा, यार पूरा दिन ढलने को आ गया और अभी तक हमें कुछ पता नहीं चला। मुझे तो लगता है कि हम बहुत बुरी मुसीबत में फंस गए हैं। और उसके बाद अजय ने कहा, क्या हो गया? बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, कहाँ गया तेरा बी पॉजिटिव? क्यों नेगेटिव हो गया? मैं यही बात तुझसे पहले कह रहा था कि हम घूमने के लिए आए हैं, ये जंगल है, माना हमें एंजॉय करना है, लेकिन साथ ही साथ हमें ध्यान भी रखना है कि आखिर हमारे गाइड, हमारी टीम हमें कहाँ लेकर जा रही है और कैसे लेकर जा रही है। लेकिन नहीं, तुम्हें तो अलग ही बातों में लगे रहना है। और उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, अच्छा अगर मैं बातों में लगा हुआ था तो तेरा ध्यान कहाँ था? तुझे तो ध्यान रखना चाहिए था ना, तू क्यों फंसा हमारे साथ? और उसके बाद अजय ने कहा, बस यही गलती हो गई मेरे से। खैर अब हमें कोई सुरक्षित जगह देखनी चाहिए जहां पर हम रात बिता सके, वरना हम इधर से उधर घूमते रहेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा। उल्टा हो सकता है कि कोई जंगली जानवर आ जाए और हम पर हमला कर दे। जंगल वैसे भी बहुत भयानक है, जितना खूबसूरत दिन में था उतना ही भयानक रात में लग रहा है। और यही बात सुनकर सिद्धार्थ ने कहा, हाँ ये तो है, एक काम करते हैं, हम ना हम लकड़ियां इकट्ठा करते हैं और आग जलाते हैं, क्योंकि यहां पर ठंड भी बढ़ रही है धीरे धीरे। अगर आग रहेगी तो हम तीनों अच्छे से बॉडी को गर्म कर पाएंगे, वरना ठंड से मर जाएंगे। और ये बात रूही ने सुनी तब उसने कहा, हाँ बिल्कुल ठीक है ये। और उन्होंने उन तीनों ने आसपास से लकड़ियाँ इकट्ठा करी और आग जलाकर वो तीनों आग के पास बैठ गए। ठंड बहुत ज़्यादा हो रही थी, इसलिए उन्होंने जो भी उनके पास बैग में कपड़े थे सब पहन लिए। सिद्धार्थ ने जैकेट पहन ली और अजय ने भी एक मोटी सी जैकेट पहन ली और साथ ही साथ रूही ने भी अपनी जो जैकेट थी उसे पहन लिया। और उसके बाद वो तीनों आग के पास बैठकर यही सोच रहे थे कि आखिर आगे क्या होगा। उसके बाद अजय ने कहा, ये हमारा बेस्ट डिसीजन था आग जलाने का, वरना जितनी ठंड अब पड़ रही है ये ठंड तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, हाँ यार, लेकिन अगर हमें पूरी रात यहीं रुकना पड़ा तो कैसे रहेंगे हम? ऐसे तो हम सो भी नहीं सकते। और उसके बाद अजय ने कहा, कोई बात नहीं, इसका भी कोई रास्ता निकलेगा। खैर मुझे थोड़ा हल्का होना है तो मैं अभी आता हूं, ठीक है? और उसके बाद सिद्धार्थ ने कहा, ज्यादा दूर मत जाइयो, समझा, वरना खो जाएगा। और अजय ने कहा, ठीक है ठीक है, ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा। उसके बाद अजय थोड़ी ही दूर हल्का होने के लिए चला गया और जब वो हल्का हो रहा था तब उसने जमीन पर कुछ नोटिस किया। उसने देखा कि जमीन पर पैरों के निशान बने हुए थे और ये देखकर अजय बहुत ही ज्यादा खुश हुआ। वो अपना काम खत्म करके वापस लौटा और उसने कहा, तुम्हें पता है मैंने क्या देखा? सिद्धार्थ ने कहा, क्या हुआ भाई, कुछ पता चला, कुछ मदद मिली? और उसके बाद अजय ने कहा, मदद तो नहीं मिली, लेकिन एक इशारा जरूर मिला है। और उसके बाद रूही ने कहा, इशारा? कैसा इशारा? और अजय ने बताया, अरे मैं जब हल्का हो रहा था तो मैंने जमीन पर नोटिस किया कि वहां पाँव के निशान थे, जिसका साफ साफ मतलब था वहां से कोई गुजर के गया है और हो सकता है कि वो जो कोई भी हो हमारी टीम का हो, हो सकता है हमें ढूंढने के लिए आया हो। तो हम एक काम करते हैं ना, हम उन्हीं निशान को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं, क्या पता हमें वो मिल जाए। और उसके बाद क्या था, उसके बाद क्या था, उन तीनों के अंदर एक उम्मीद की किरण जगी और वो तीनों वहीं पर गए जहां पर अजय को पैरों के निशान दिखे थे। और उन्होंने पैरों के निशान देखे तो वो बहुत ही ज्यादा खुश हुए। उसके बाद वो तीनों उन पैरों के निशानों का पीछा करने लगे, जहां पर उन्होंने काफी लंबी मतलब बड़ी सी आग जलती हुई देखी और उस आग को देखकर उन तीनों ने सोचा कि अब उन्हें मदद मिल जाएगी। सिद्धार्थ, रूही और अजय तीनों उस आग के पास गए और तुरंत अजय ने रूही का और सिद्धार्थ का हाथ पकड़कर उन्हें खींच लिया और सिद्धार्थ ने कहा, अरे क्या हुआ, तूने मुझे खींचा क्यों? और उसके बाद अजय ने कहा, चुप हो जा। अभी अभी मैंने कुछ देखा। मैंने यहीं से देखा कि वहाँ पर सही लोग नहीं बैठे, गलत लोग ही हैं। एक एक पता नहीं, बहुत भयानक सा आदमी है और वो कुछ कर रहा है। जरा यहाँ से देख। उसके बाद अजय ने सिद्धार्थ को अपनी जगह पर खड़ा किया, जहाँ पर वो खुद खड़ा था। और अजय ने भी थोड़ा सा झुककर देखा तो उसे भी नज़र आया कि आग के पास में एक तांत्रिक जैसा आदमी बैठा हुआ था और साथ ही साथ एक और हट्टा कट्टा आदमी बैठा हुआ था, जो कुछ मंत्रों का जाप किया जा रहा था और उसने शरीर पर बिल्कुल भी कपड़े नहीं पहने थे, बस एक लंगोट टाइप का कुछ पहना हुआ था और वो तांत्रिक भी कुछ तंत्र विद्या करे जा रहा था। ये सारी चीज़ें रूही, सिद्धार्थ और अजय तीनों की सोच के परे थी और उन तीनों को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उन्हें अब क्या करना चाहिए। सिद्धार्थ ने कहा, मुझे तो लगता है कि हम तीनों को यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि मुझे भी ये ठीक नहीं लग रहा है। ये दोनों कुछ गलत ही कर रहे हैं। वो तीनों वहाँ से भागने ही वाले थे, लेकिन कहते हैं ना, बुरी किस्मत जब साथ देती है तो हमेशा मुसीबतें कम होने की बजाय बढ़ जाती हैं। ऐसा ही कुछ इन तीनों के साथ हुआ। सिद्धार्थ भागने की कोशिश तो कर रहा था, लेकिन उसका पांव मुड़ गया और वो ज़मीन पर धड़ाम से गिरा, जिसकी वजह से वो आदमी और वो जो तांत्रिक था, वो दोनों अपनी आँखें खोलकर इधर उधर देखने लगे और तांत्रिक चिल्लाने लगा। उसने कहा, ये ये किसी के गिरने की आवाज़ थी, ये किसी के गिरने की आवाज़ थी, यहाँ कोई है, यहाँ कोई है। और उसके बाद वो जो दूसरा आदमी था उसने कहा, लेकिन गुरुजी, यहाँ आपके और मेरे अलावा तो कोई नहीं है ना। और उसके बाद उस तांत्रिक ने कहा, अरे अगर हम दोनों के अलावा यहाँ कोई नहीं है तो ये गिरने की आवाज़ कैसी आई? अब अब मुझे नहीं लगता कि ये ये साधना पूरी होगी। अब अब बहुत खराब हो चुका है। अगर जैसा मैं सोच रहा हूँ वैसा ही हुआ है, तब तो तब तो तुम्हारी मेरी दोनों की जान को खतरा है। और उसके बाद उस आदमी ने कहा, अगर अगर आप सही कह रहे तो हाँ, उसके बाद वो जो तांत्रिक था वो उठकर खड़ा हुआ और उसने सिद्धार्थ, अजय और रूही को तीनों को भागते हुए देख लिया और उसने उस आदमी से कहा, जैसा मैंने सोचा था वैसा ही हुआ। वो वो तीनों वहाँ भागते हुए जा रहे हैं। उधर देखो, उन तीनों ने पक्का हमारी साधना को देख लिया है और अब ये साधना पूरी नहीं होगी। जितना जल्दी हो सकता है उठकर उठकर भागो यहाँ से। उसके बाद वो जो आदमी था जो साधना में बैठा हुआ था उस तांत्रिक के साथ, वो उठा और वो दोनों वहाँ से जाने लगे। लेकिन तभी अचानक से वहाँ पर हवाएँ तेज हो गई और वो जो आदमी था जो साधना में बैठा था उसने कहा, गुरुजी अचानक से हवाएँ तेज हो गई और और कुछ खुशबू सी भी आ रही है ना। अभी वहाँ पर पायल की आवाज आने लगी और उस तांत्रिक के कानों में एक आवाज आई,
बिल्कुल सही कहा। तुम दोनों के मरने का वक्त आ गया है।
और ये आवाज आते ही उस तांत्रिक की गर्दन पूरी पीछे की ओर घूम गई और उस तांत्रिक की मौत हो गई। वो जो आदमी था वो बहुत ही ज्यादा घबरा गया। वो अपने आसपास देखने लगा कि आखिर अब उसके साथ क्या होने वाला है। और तभी अचानक से उसके शरीर में एक असहनीय दर्द उठा और उसका पूरा शरीर बीच में से फट गया। और इसी के साथ उस तांत्रिक की और उस आदमी की, जो दोनों साधना कर रहे थे, दोनों की काफी दर्दनाक तरीके से मौत हो गई। सिद्धार्थ, अजय और रूही तीनों ये सोचकर भागे जा रहे थे कि वो तीनों सेफ हैं, वो जितनी दूर भागेंगे वो उतना ही सेफ रहेंगे। लेकिन उन्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उन्होंने जो चीज देख ली है उसे देखने के बाद उन तीनों की जान को एक बहुत बड़ा खतरा है। वो तीनों बिना कुछ सोचे समझे भागे जा रहे थे। तभी भागते भागते उन्होंने कुछ टॉर्च की रोशनियाँ देखी और उस रोशनी को देखकर वो तीनों उस रोशनी की तरफ भागने लगे। और उन्होंने देखा कि वो टॉर्च पकड़े हुए और कोई नहीं बल्कि पुलिस ऑफिसर थे। और वो जो पुलिस ऑफिसर था उसने कहा, तो आप तीनों खोए थे, हे भगवान, पूरा जंगल छान मारा, चलिए अब आप, आप होटल चलिए।
ये बात सुनते ही अजय, सिद्धार्थ और रूही तीनों रोने लगे और उन्होंने रोते हुए कहा, हमें हमें आपको एक बात बतानी है। आ, आप आप हमें होटल ले चलिए, लेकिन साथ ही साथ वहां नीचे कुछ लोग, मतलब कुछ लोग नहीं, दो ही हैं, एक एक तांत्रिक है और एक आदमी है, दोनों बैठकर वहां पर कुछ कर रहे हैं, बीच में आग जलाकर, आप आप उन्हें पकड़िए। और उसके बाद वो जो पुलिस वाला था उसने कहा, क्या क्या सच में? आप चिंता मत करिए, आप सबसे पहले होटल चलिए मेरे साथ सुरक्षित, उसके बाद मैं देखता हूं आखिर वो लोग क्या कर रहे हैं। आप तीनों की जान सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्हें तो मैं कभी भी पकड़ सकता हूं, चलो। और उसके बाद वो तीनों उस पुलिस ऑफिसर के पीछे पीछे चलने लगे और तीनों बहुत ही ज्यादा खुश थे कि चलो अब वो इस दर्दनाक अनुभव से मुक्त हो रहे हैं। और उसके बाद उस पुलिस वाले ने पूछना शुरू किया, अच्छा तो बताइए आपने वहां पर क्या क्या देखा? और उसके बाद अजय ने कहा, अब मैं क्या मैं बताऊं सर, एक्चुअली हम तीनों ने एक जगह रुकने का फैसला किया था और मुझे टॉयलेट लगी। उसके बाद क्या था, मैं हल्का होने के लिए थोड़ा सा आगे गया था और मैंने वहां पर देखा कि पैरों के निशान है। मैंने ये सोचा कि ये पैरों के निशान हमारी टीम के हैं जिसके साथ हम घूमने आए थे, और हम तीनों यही सोचकर उन पैरों के निशानों का पीछा करने लगे कि हम उन तक पहुंच जाएंगे। लेकिन हम हम तीनों वहां वहां एक ऐसी जगह पहुंच गए जहां पर आग चल रही थी और उस आग के पास दो लोग बैठे हुए थे, एक तांत्रिक था और एक आदमी था, और वो दोनों ही कुछ मंत्रों का जाप किए जा रहे थे। मैं देखते ही समझ गया कि ये दोनों कुछ गलत कर रहे हैं और यहां से भाग लेने में ही भलाई है। उसके बाद हम तीनों वहां से भाग लिए और वो जो पुलिस वाला था उसने कहा, हम्म, इसका मतलब वो वहां पर साधना कर रहे थे। और सिद्धार्थ ने पूछा, साधना मतलब कैसी साधना? और उस पुलिस वाले ने कहा, साधना हो सकता है वो कोई यक्षिणी साधना कर रहे हो, वो वो आदमी यक्षिणी सिद्ध करना चाहता हो, लेकिन अब तक तो वो दोनों मर चुके होंगे। रूही ने सवाल पूछा, क्या वो दोनों मर गए होंगे, लेकिन कैसे? और उसके बाद उस ऑफिसर ने कहा, ऐसा इसलिए कि जब कोई भी यक्षिणी की साधना करता है तो उसे खास ध्यान रखना पड़ता है कि उसके अलावा और उसके गुरु के अलावा कोई भी उस साधना को देख तक ना पाए, और अगर ऐसा होता है तो साधना करने वाला व्यक्ति भी मरता है और वो गुरु भी मरता है, और साथ ही साथ जो साधना देख लेता है वो भी मरता है।
समझा।
और ये सुनते ही रूही जो थी वो कांप गई और रूही ने कहा, इसका मतलब हाँ हमने भी तो साधना देखी है, लेकिन हम हम तो नहीं मरेंगे ना, ये सब तो कहने की बातें होंगी ना सर। और उस पुलिस ऑफिसर ने बिना अपना सर पीछे घुमाए उन तीनों की तरफ देखे, एक ही बात कही,
मैं तुम्हें मारने के लिए ही तो लेके जा रही हूँ।
और ये सुनते ही सिद्धार्थ, अजय और रूही तीनों की रूह कांप गई और उस पुलिस वाले का जो चेहरा था वो एकदम नीला पड़ने लगा और वो उसका शरीर जो था वो एकदम सूखने सा लगा और उसका जो शरीर था वो किसी मिट्टी की तरह जमीन पर गिर गया। और रूही, सिद्धार्थ और अजय ये देखकर एकदम सदमे में पहुंच गए। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। वो वो तीनों वहां से भागने की सोच भी पाते उससे पहले ही वहां पर पायलों की आवाज आने लगी और वो जो आवाज थी वो सुनने में तो बहुत ही ज्यादा सुंदर थी, लेकिन अजय, सिद्धार्थ और रूही को डर भी बहुत ही ज्यादा लग रहा था। तभी अचानक से उन्होंने देखा कि अंधेरे में से एक सुंदर सी लड़की चलती हुई आ रही है और उस लड़की ने सिद्धार्थ, अजय और रूही की तरफ देखकर बोला,
क्या हुआ? जो कुछ भी हुआ वो देखकर डर गए? डरो मत, क्योंकि अभी बहुत कुछ देखना है। ये तो सिर्फ एक छोटी सी झलक थी, अभी बहुत कुछ बाकी है।
और ये सुनते ही वो तीनों और भी ज्यादा कांप गए। अजय ने कहा, आ, आप है कौन? आप, आप, आप हमसे क्या चाहती है? और उसके बाद उस लड़की ने कहा, मैंने अभी तो तुम्हें बताया कि जो कोई भी साधना करता है और अगर कोई तीसरा व्यक्ति साधना को देख ले तो साधना करने वाले भी मरते हैं और वो व्यक्ति भी मरता है जो साधना देखता है, और मैं तुम्हें मारने के लिए ही आई हूं।
कहते हैं कि काफी सर्च ऑपरेशन चलाए गए, पूरे जंगल को छान मारा गया, लेकिन आज तक सिद्धार्थ, रूही और अजय तीनों कहाँ गए इस बात का कोई पता नहीं लगा पाया। तो ये थी आज की कहानी एंड आई होप आप सभी को कहानी सुनने में मजा आया होगा। अगर आप सभी को कहानी सुनने में मजा आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी और आवाज़ कैसी लगी। तब तक के लिए मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.